हेलो एवरीवन, इंडियन हिस्ट्री की फोर्टीथ वीडियो होगी ये। Lucent GK की न्यू एडिशन को कवर कर रहे हैं हम लोग। जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हो उसमें अगर जनरल नॉलेज पूछा जाता है तो उसके लिए बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी एंशिएंट इंडिया देख रहे हैं हम लोग, जिसमें आज Harappan सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन देखेंगे। तो देख लेते हैं। इंडियन हिस्ट्री को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, ancient India, medieval India and modern India. Ancient India beginning से लेकर के डेथ ऑफ हर्षा का पीरियड हो गया। Medieval India death of Harsha से लेकर के battle of Plassey and modern India battle of Plassey onward जितनी भी इवेंट्स हैं वो सारी जो है वो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में पढ़ते हैं हम लोग। एंशिएंट इंडिया को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं on the basis of writing, pre historic period, proto historic period and historic period. Pre historic period में राइटिंग डेवलप नहीं थी। प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड वैसा पीरियड जिसमें राइटिंग डेवलप थी बट अभी तक हम लोगों ने डेसीफर नहीं करा है। एंड हिस्टोरिक पीरियड की राइटिंग भी है और हम लोगों ने डेसीफर भी करा है। हिस्टोरिक पीरियड की 600 बीसी से लेकर के 647 एडी का पीरियड जो है वो एंशिएंट इंडिया में आता है एंड रेस्ट जो है वो medieval and modern Indian India में आता है। प्री हिस्टोरिक पीरियड हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। आज प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड देखेंगे। प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, chalcolithic age and iron age. Chalcolithic age वो एज है जिसमें कॉपर के टूल्स एंड वेपन्स यूज किए जाते थे along with stone. Chalcolithic age का 2500 से लेकर के 1000 बीसी का पीरियड जो है वो प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में आता है और कुछ पार्ट जो है 3500 से लेकर के 2500 बीसी का पीरियड जो है वो प्री हिस्टोरिक पीरियड में आता है। तो वो प्री हिस्टोरिक पीरियड ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप पहले प्रीवियस वीडियोस देख लो ताकि आगे समझने में आसानी हो। चैल्कोलिथिक एज के बाद वो एज जिसमें आयरन के बारे में जानकारी हो गई, तब से आयरन एज आ गया जो कि 1000 से लेकर के 600 बीसी का पीरियड जो है वो प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में आता है और 600 से लेकर के 500 बीसी का पीरियड जो है वो हिस्टोरिक पीरियड में आता है। तो आयरन एज भी हम लोग देख चुके हैं, आप प्रीवियस वीडियोस में जा कर के देख सकते हो अगर आपने नहीं देखी है। चैल्कोलिथिक में दो सभ्यता पढ़ेंगे हम लोग, Harappan सिविलाइजेशन जो कि अभी देखेंगे एंड वैदिक कल्चर जिसका 1500 से लेकर के 1000 बीसी का पीरियड जो है वो चैल्कोलिथिक एज में आता है। मीन्स वैदिक कल्चर में इस पीरियड में कॉपर यूज किए जाते थे एंड 1000 से लेकर के 600 बीसी का पीरियड जो है वो आयरन एज में आता है। मीन्स वैदिक कल्चर के लास्ट आते आते आयरन के इम्प्लीमेंट्स यूज किए जाने लगे थे, आयरन के बारे में जानकारी हो गई थी। तो वो वैदिक कल्चर जब पढ़ेंगे तब आपको ये वाला पार्ट जो है देख लेंगे, वैदिक कल्चर के बारे में देखेंगे। अभी हम लोगों को Harappan सिविलाइजेशन देखनी है जो कि 2500 से लेकर के 1750 बीसी का पीरियड हो गया।
एक्चुअली आप अगर प्री हिस्टोरिक पीरियड पढ़ोगे तो उसमें प्री हिस्टोरिक पीरियड के लास्ट आते आते लोगों ने स्थायी तौर पे रहना स्टार्ट कर दिया था। उन्होंने एनिमल डोमेस्टिकेशन मीन्स पशुपालन और पौधे लगाना, प्लांटेशन उन्होंने स्टार्ट करा था। उनको जानकारी हो गई थी प्लांटेशन का। तो अगर आप पौधे लगाते हो या फिर एनिमल को पालते हो, पशु को पालते हो, तो आपको एक जगह पे रहना ज़रूरी हो जाता है। अगर आप पौधे लगाते हो तो जब तक फल नहीं आता, फल तोड़ नहीं लेते, तब तक आपको वहाँ पे रहना होगा, एक जगह पे रहना होगा। और पशु भी पालते हो, अगर ज़्यादा नंबर में पशु है तो आपको उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में दिक्कत होगी, जैसा कि वो लोग पहले करते थे। पहले वो लोग घूम घूम के सर्वाइव करते थे, एक जगह पे नहीं रहते थे। वो एक जगह पे थोड़े दिन के लिए ही रहते थे, जब तक वहाँ पे रिसोर्स अवेलेबल होती थी तब तक ही टिकते थे। वहाँ का रिसोर्स ख़त्म हो जाता था। मान लो फल है वहाँ पे, कुछ फल है या फिर एनिमल है, तो उनको जब तक अवेलेबल होता था तब तक रहते थे, और जैसे ही वो ख़त्म हो जाते थे फल या वहाँ के एनिमल भाग जाते थे, कुछ मारे जाते थे, तो वो फिर दूसरे एरिया में लोग चले जाते थे। लेकिन जब से उन्होंने प्लांटेशन स्टार्ट करा, एनिमल डोमेस्टिकेशन स्टार्ट करा, तब से वो स्थायी तौर पे रहना उन लोगों ने स्टार्ट करा। तब से उन्होंने घर बनाना स्टार्ट करा, फिर एक जगह पे वो रहने लगे काफ़ी लंबे समय तक। तो ऐसा होने के बाद उन लोगों ने स्टार्ट करा रिवर के किनारे रहना। ऑब्वियस है, अगर आप सर्वाइव करना चाहते हो तो आपको खाना चाहिए और पानी चाहिए। तो खाना तो आप अवेलेबल कर सकते हो एनिमल पोस्ट करके या फिर प्लांटेशन से, लेकिन उसके लिए भी आपको एनिमल या फिर प्लांटेशन में या फिर आपके लिए वाटर जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो इस कारण से लोगों ने जो है वो नदी के किनारे रहना स्टार्ट किया और इस तरह से पूरे दुनिया में जो है वो नदी के किनारे ही सर्वाइवल जो है वो देखा गया। तो लोग जो रहने लगे तो एक शहर सा बस गया, एक टाउन सा बस गया और उसको सिविलाइजेशन में सिविलाइजेशन बोला गया, जैसे कि Harappan सिविलाइजेशन और बाकी जो अगर आप पूरा वर्ल्ड का मैप देखोगे तो कुछ सिविलाइजेशन उस टाइम पे थी। अभी Harappan सिविलाइजेशन हम लोग देखेंगे because it is related to our country. तो इस कारण से हम लोग इंडियन हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, तो इंडियन हिस्ट्री में हम लोगों को ये सिविलाइजेशन जो कि इंडिया में पड़ती है, इंडियन सब कंटिनेंट में पड़ती है। एक्चुअली उस टाइम पे कुछ इंडिया पाकिस्तान या फिर नेपाल भूटान ऐसा कुछ था नहीं, कोई बॉर्डर कोई सरहद नहीं थी जिस टाइम की हम लोग बात कर रहे हैं। तो इस कारण से ये सिविलाइजेशन हम लोग को पढ़नी है इंडियन हिस्ट्री में, Harappan सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन।
बट आप अगर देखोगे उस टाइम पे वर्ल्ड में तो नदी के किनारे ही लोग सर्वाइव करते थे, जैसे नील नदी के किनारे इजिप्ट सिविलाइजेशन, टिग्रिस यूफ्रेट्स के किनारे मेसोपोटामिया, then yellow सी के किनारे चाइनीज सिविलाइजेशन। तो ये सारी सिविलाइजेशन जो है वो सारी जो है नदी के किनारे लोग बसे हुए थे, एक टाउन सा बसा हुआ था। इसी तरह इंडिया में अगर देखा जाए तो इंडस जो नदी है उसके किनारे ये सिविलाइजेशन बची हुई थी, इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं, जिसके बारे में पढ़नी है। और ये लोग जो है धीरे धीरे अंदर के तरफ इन्होंने एंट्री करी, ईस्ट में गए ये, फिर साउथ में गए, मीन्स ईस्ट इंडिया या साउथ इंडिया, तो वो फिर गंगा नदी के किनारे भी उन्होंने रहना स्टार्ट किया। तो वो आगे पढ़नी है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में मोस्टली हम लोग ये एरिया देखेंगे, इंडस रिवर के किनारे जो सिविलाइजेशन बसी हुई थी। बाद में इन लोगों ने अंदर गए तो उसके बारे में हम लोग आगे हिस्ट्री में पढ़ते जाएंगे, कैसे एंट्री हुई इंडिया में लोगों की और कैसे धीरे धीरे बाकी जो हिस्ट्री में हम लोगों को पढ़नी है वो आगे देखेंगे। तो ये वाला जो एरिया है इंडियन सब कंटिनेंट कहते हैं इसको, इसमें इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, then Sri Lanka, Maldives, ये सारे कंट्री आ जाते हैं। तो ये वाला एरिया हम लोगों को देखना है, तो इसको आपको ध्यान में रखनी है। इसी पे हम लोग पूरा चर्चा करेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में, ठीक है। तो देख लेते हैं। Harappan सिविलाइजेशन के मोस्टली साइट्स जो हैं, ज़्यादातर साइट्स जो हैं वो इंडिया पाकिस्तान से मिले हैं, बट अफ़गानिस्तान से भी कुछ साइट्स मिले हैं। तो तीन कंट्री को हम लोग ध्यान में रखेंगे, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान एंड इंडिया। तो ये मैप आपको ध्यान में रखनी है। बाकी ये नेपाल है, ये वाला, ये भूटान है और ये बांग्लादेश है। इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है बस इसका ओल्डेस्ट नेम है, ठीक है। इस सिविलाइजेशन का ओल्डेस्ट नेम अगर बात करें तो इंडस सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन इसको बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? सिंपल सा रीज़न है, एक नदी है इंडस रिवर, इसके किनारे ही, इसी के अराउंड जो है ज़्यादा कंसंट्रेशन था इस सिविलाइजेशन का, ये सिविलाइजेशन बसी हुई थी, इस कारण से इसको इंडस सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं। तो ये एरिया अगर आप देखोगे तो कुछ ये वाला एरिया इस तरह फैला हुआ था ये सिविलाइजेशन। कुछ साइट्स अफगानिस्तान से भी मिली हैं, सतुगई, मुंडी घाट, लेकिन मोस्टली कंसंट्रेशन अगर आप देखोगे तो ये, ये जो एरिया देख रहे हो आप, इस तरह का आपको ये सिविलाइजेशन देखने को मिलता। अकॉर्डिंग टू आर्कियोलॉजिकल ट्रेडिशन इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट नेम, नेम क्या है, वो Harappan सिविलाइजेशन। क्यों? क्योंकि हड़प्पा जो है वो फर्स्ट डिस्कवर साइट है इस सिविलाइजेशन का, इस कारण से आर्कियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें अगर तो ये सिविलाइजेशन को आप Harappan सिविलाइजेशन बोल सकते हो।
तो ये कहाँ है, हड़प्पा कहाँ है? ये फर्स्ट साइट था जिसको खोजा गया था, फिर आगे खुदाई हुई तो धीरे धीरे पता चला कि ये यहाँ पर पूरा शहर बसता था, एक बड़ा सा टाउन था जिसको आज हम लोग इंडस सिविलाइजेशन बोलते हैं। तो अभी आगे खुदाई अगर चलती है तो बाकी साइट्स भी हो सकती है, कोई नई साइट्स मिल जाए। तो अभी तक जो साइट्स हैं, अभी तक जो जानकारी है उसके अकॉर्डिंग हम लोग देख रहे हैं। हड़प्पा जो है ये साइट पहला डिस्कवर साइट है जो कि कहाँ पड़ता है, साहिवाल डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजाब। पंजाब कौन सा? पाकिस्तान वाला, Punjab province of Pakistan. According to geographical point of view देखें, अगर ज्योग्राफी के हिसाब से देखें तो मोस्ट सूटेबल नेम कौन सा है? इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन। ऐसा क्यों? ये रिवर जो है कुछ पहले की रिवर जो है अभी जो सूख चुकी है वो पहले हुआ करती थी। जैसे सरस्वती का ये जो आप देख रहे हो, सरस्वती बहा करती थी यहाँ पे, तो ये रिवर अभी तो नहीं है बट उस टाइम पे थी। कुछ रिवर ऐसी हैं जो जिनका कोर्स पहले कुछ और था, मीन्स उनका रास्ता कुछ और था और वो रास्ता बदल चुकी हैं। तो नदियाँ रास्ता बदलती हैं, कभी-कभी सूख जाती हैं। तो ये सरस्वती रिवर, जब से सरस्वती रिवर के बारे में जानकारी हुई तब से लगा कि मोस्टली जो है, जैसे हम लोग अभी हम लोगों ने देखा कि इंडस सिविलाइजेशन कुछ इस एरिया में बसा हुआ है। तो आप देखोगे कि सरस्वती रिवर जो है ये मोस्टली सरस्वती रिवर के किनारे जो है ये सिविलाइजेशन बसा हुआ था। बट हम लोगों ने जब स्टार्ट करा, इसकी खुदाई करी, तो उस टाइम पे हम लोगों ने देखा कि इंडस के किनारे है तो इंडस सिविलाइजेशन बोल दिया। बट अभी सरस्वती के बारे में जानकारी हुई है, कुछ लोगों का मानना है कि सरस्वती हुआ करती थी। अभी गवर्नमेंट ट्राई कर रही है कि इसको फिर से जिंदा किया जाए, ठीक है। ये पूरा सूख चुका है। कुछ लोगों का कहना है कि अभी जो घग्गर हाकरा रिवर है वो सरस्वती का ही पार्ट है, सरस्वती जो थी उन उसी का पार्ट है। एक्चुअली ये सूख क्यों गई, सिंपली हम लोग देख लेते हैं। एक्चुअली बोला जाता है, कंफर्म नहीं है बट मोस्टली जो बिलीव करते हैं लोग, ऐसा बोला जाता है कि एक भूकंप आया था, अर्थक्वेक आई थी, जिसके कारण ये जो है इसका कनेक्शन हिमालय से टूट गया। जब हिमालय से ये नदी निकलती थी, बहती थी सरस्वती रिवर, तो ये पेरेनियल थी, मीन्स सालों भर बहती थी, पानी की कमी नहीं थी। बट अर्थक्वेक के कारण प्लेट जो है उसमें शिफ्ट आया, प्लेट शिफ्टिंग के कारण इसका कनेक्शन हिमालय से टूट गया। तब ये सीजनल रिवर हो गई, मीन्स जब बारिश होती थी तभी इसमें पानी होता था सरस्वती रिवर में, नहीं तो नहीं होता था। धीरे धीरे ये सूख गया, ठीक है। तो ये ऐसा बताया जाता है। तो ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल है, तो इसके बारे में आप देख सकते हो, बट फिलहाल आप ध्यान में रखो कि सरस्वती रिवर हुआ करती थी यहाँ पे, और इस कारण से ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो ये सिविलाइजेशन जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन, इसको इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन बोला जाना चाहिए, ठीक है। मोस्ट सूटेबल नेम हो गया।
अगर आप सेटलमेंट देखो तो लगभग 80% जो है इस सिविलाइजेशन का सेटलमेंट जो है वो सरस्वती रिवर के किनारे ही थी, सरस्वती रिवर वैली के किनारे। तो इस कारण से आप समझ सकते हो कि सरस्वती जो है अगर उसको फिर से रिन्यू किया जाए तो Harappan सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन जो हम लोग अभी पढ़ते हैं उसके इन्फॉर्मेशन में काफ़ी चेंजिंग आएगी। तो जब आएगी तो हम लोग देख लेंगे, अभी तक जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग देख रहे हैं। मोस्ट एक्सेप्टेड पीरियड हम लोगों ने देखा 2500 बीसी से लेकर के 1750 बीसी का पीरियड है। और ये पीरियड किस मेथड के थ्रू हम लोगों को मिली है, तो कार्बन 40 डेटिंग के अकॉर्डिंग। ये क्या है, किसी भी एविडेंस को अगर कोई सब्सटेंस मिलता है तो उसमें कार्बन 14 की मात्रा देखते हैं। अगर मात्रा कम है तो इसका मतलब है कि वो ज़्यादा पुरानी है, अगर मात्रा ज़्यादा है तो वो रिसेंट की है, ठीक है। तो इसके इस तरह से कुछ हम लोग चेक करते हैं डेटिंग। तो ये कार्बन 40 डेटिंग आपको ध्यान में रखनी है कि डेट जो अभी हम लोग जानते हैं 2500 बीसी से 1750 बीसी का जो पीरियड है इस सिविलाइजेशन का, वो किस मेथड से अगर पूछा जाए तो आपको ध्यान में रखनी है कार्बन 14 डेटिंग के मेथड से इसको निकाला गया है। फर्स्ट स्कॉलर जिन्होंने इंडस सिविलाइजेशन बोला था इस सिविलाइजेशन को, वो कौन थे? John Marshall. ये जो देख रहे हो जॉन मार्शल की फ़ोटो है। तो इन्होंने ही फर्स्ट टाइम, जॉन मार्शल ने ही Indus civilization first time term use करा था। तो ये ध्यान में रखनी है आपको। ये सिविलाइजेशन प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड से बिलोंग करता है। अभी जो हम लोगों ने स्ट्रक्चर देखा उसमें हम लोगों ने देखा कि प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, chalcolithic age and iron age. तो अगर पीरियड की बात करी जाए तो आपको ध्यान में रखनी कि प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में आता है इंडस सिविलाइजेशन। सिंपल सी चीज़ है, अगर स्ट्रक्चर आपको ध्यान में है शुरू में जो हम लोगों ने देखा था। और चैल्कोलिथिक एज में आती है, इसका क्या मतलब है कि कॉपर यूज किया जाता था, स्टोन भी यूज किए जाते थे, बट आयरन के बारे में जानकारी नहीं थी। ब्रोंज एज, चूँकि कॉपर था तो कॉपर को क्या करते थे, कॉपर को अलग-अलग मेटल में, मेटल के साथ मिक्स करके उसका एलॉय भी यूज करते थे। तो ब्रोंज जो है वो कॉपर का ही एलॉय है, तो ब्रोंज भी यूज किया जाता था Harappan सिविलाइजेशन में। तो ये ब्रोंज एज में भी आता है, तो आपको ध्यान में रखनी है चैल्कोलिथिक एज, ब्रोंज एज, ये में इंडस सिविलाइजेशन जो है उससे बिलोंग करता है। आईवीसी जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन, ये कहाँ कहाँ फैला हुआ था ये देख लेते हैं। तो ये सिंध, सिंध जो प्रोविंस है पाकिस्तान का, देन बलूचिस्तान, ये मैप देख रहे हो, ये बलूचिस्तान हो गया, ये सिंध हो गया ब्लैक कलर में। देन पंजाब, पंजाब में ये पंजाब प्रोविंस पाकिस्तान वाला और ये इंडिया वाला, ठीक है। तो पहले ऐसे इंडिया पाकिस्तान कुछ था नहीं, कोई बॉर्डर नहीं थी, कोई सरहदें नहीं थी। पहले इसलिए हम लोग जब भी पढ़ते हैं हिस्ट्री तो इंडियन सब कंटिनेंट बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे रेंज है, किरथार रेंज, then Hindu Kush हो गई, हिमालय हो गई, तो ये एक इस एरिया को, ये एरिया जो है इसको डिवाइड करती थी बाकी एशिया जो कंटिनेंट है। इस कारण से ये एरिया इंडियन सब कंटिनेंट कहलाता था। और इंडियन सब कंटिनेंट मानते हैं एक पहाड़ों का बैरियर था, माउंटेन का बैरियर था, अदरवाइज कोई बॉर्डर वगैरह नहीं थी जो अभी है, जो हम लोगों ने डिवाइड करा है, ये अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान इंडिया है, ऐसा कुछ था नहीं। तो ये पंजाब हो गई, फिर हरियाणा, देन राजस्थान इंडिया में पड़ता है, Gujarat, then western UP, UP में वेस्ट वाली ये जो देख रहा हूँ ये साइड ईस्ट हो गई अगर आप देखो, और इस साइड वेस्ट हो गई, सॉरी इस साइड ईस्ट हुआ, इस साइड वेस्ट, तो ये वाला एरिया, ठीक है। तो अगर यूपी में देखा जाए तो वेस्टर्न यूपी, ऐसे मैंने स्टेट दिखाया है, स्प्रेड किस किस स्टेट में था ये आप ध्यान में रख सकते हो। महाराष्ट्र हो गई, ये वाला जो एरिया देख रहा हूँ, तो ये सारे स्टेट में या फिर पाकिस्तान में अगर बात करें तो प्रोविंस में ये सिविलाइजेशन जो है वो फैली हुई थी। और एक Harappan घाघर मोहनजोदारो एक्सिस, इसको जो है हॉटलैंड बोला जाता था। ये जो है हॉटलैंड प्रेजेंट करता है इस सिविलाइजेशन। हॉटलैंड का क्या मतलब है, इम्पॉर्टेंट जो पार्ट होता है किसी भी कंट्री का उसको हॉटलैंड बोल सकते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो हड़प्पा और मोहनजोदारो, ये देख रहे हो, हड़प्पा जो है वो पंजाब में थी और ये मोहनजोदारो सिंध प्रोविंस में, और घग्गर जो है, जो कि हम लोगों ने थोड़ा विवादित है बट बोल सकते हैं कि सरस्वती रिवर के अलोंग ही घग्गर रिवर बहती है, तो ये देख सकते हो आप, ये तो ये एक एक्सिस बनता था, ठीक है। घग्गर हकरा रिवर, हकरा की अगर बात करें तो आप देखोगे ओ टू रिजर्वॉयर है, हाँ, ये घग्गर जो है ये हरियाणा में बहती है और ओ टू रिजर्वॉयर के बाद इसी रिवर को, ये जो रिवर देख रहे हो आप जो कि पाकिस्तान में पड़ता है, इसको हकरा बोलते हैं, ठीक है। तो घग्गर हकरा रिवर हो गया। तो ये जो है हड़प्पा, घाघर और मोहनजोदारो, ये एक्सिस जो है ये मीड में थी, इस सिविलाइजेशन के मीड में आप देखोगे तो इस कारण से इस एक्सिस को क्या कहते हैं, हार्टलैंड कहते हैं, ठीक है। हार्टलैंड बोलते हैं इस सिविलाइजेशन की, यह ध्यान में रखनी है आपको। नाउ देख लेते हैं कि इसका नॉर्थन नदर्न मोस्ट साइड जो है, सबसे नॉर्थ में कौन सी साइट है। अभी तक में जो खुदाई हुई है उसके अकॉर्डिंग जो साइट्स मिली है उसके अकॉर्डिंग नॉर्थ में ये एरिया आप देख लो, ये नॉर्थ हो गया, ये सॉरी गलती लिख दिया मैंने, जस्ट अ सेकंड, ये नॉर्थ हो गई। मैप में आप जब भी देखते हो तो ऊपर नॉर्थ होता है, ये ईस्ट हुआ, फिर मैं वेस्ट लिख रहा था, ये ईस्ट हुआ, ये वेस्ट हुआ और ये साउथ हो गई। तो अब इसके अकॉर्डिंग आप देख लो, आपको लोकेशन पता है कि ये सिविलाइजेशन यहाँ पे कुछ इस तरह से बसी हुई थी। तो आप इस तरह से अगर आप देखो तो नदर्न मोस्ट साइट कौन सी होगी, पहले जो है, पहले जो खुदाई हुई थी उसके अकॉर्डिंग जो है रोपर जो है वो नदर्न मोस्ट साइट थी, जो कि सतलज रिवर के किनारे थी, पंजाब में पड़ती थी। ये पहले की बात है, तो ये आपको ध्यान में नहीं रखनी है क्योंकि पहले खुदाई हुई थी। अभी का जो है प्रेजेंट का जो आ, मतलब एक्सकेवेशन हुआ है उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो मंडा नदर्न मोस्ट साइट जो है, मंडा जो है वो कहाँ पड़ता है, वो जम्मू कश्मीर में पड़ता है, ठीक है। चेनाब जो है उसकी उस नदी के किनारे, तो ये लोकेशन हो गया मंडा का, कहाँ, जम्मू एंड कश्मीर में। Now southern most site earlier की अगर बात करें तो भगतराव जो कि कीम रिवर के किनारे पड़ती थी, गुजरात में थी, ठीक है, गुजरात ये वाला एरिया हो गया। तो पहले की आपको ध्यान में नहीं रखनी है, कल को अगर न्यू कोई साइट नॉर्थ में या फिर साउथ में, वेस्ट में, ईस्ट में मिल जाए तो उसको अकॉर्डिंग अगर फिर से आप देखोगे तो एक नया डायमेंशन जुड़ जाएगा। तो आपको जस्ट अभी वाला याद रखना है। अभी कौन सा है, आ, ये सदर्न मोस्ट साइट अगर देखें सबसे साउथ में, साउथ ये हो गया, तो सबसे साउथ में कौन सा साइट है, दैमाबाद, जो कि प्रवरा रिवर के किनारे है महाराष्ट्र में। ये महाराष्ट्र देख रहा हूँ ग्रीन कलर में, और लोकेशन की अगर बात करें तो दैमाबाद ये रहा, ठीक है। नाउ ईस्टर्न मोस्ट साइट ये कहाँ है, उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश ये स्काई ब्लू कलर में मैप देख रहे हो आप, तो यहाँ पे पड़ता है कौन सा साइट है, आलमगीरपुर, जो कि हिंडन रिवर के किनारे है। ये मेरठ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ये रहा आलमगीरपुर। तो ये कौन सी साइट होगी, ईस्टर्न मोस्ट साइट आपको ध्यान में रखनी है। वेस्टर्न मोस्ट साइट सबसे वेस्ट में, इस सिविलाइजेशन की सबसे वेस्ट में कौन सी साइट है, तो ये कौन सी है, सुरको सॉरी सुतका जेंडोर। ये कहाँ पड़ता है, ये दसक दस्क रिवर के किनारे पड़ता है। और मकरान कोस्ट, मकरान कोस्ट जो है ये ये देख रहे हो बलूचिस्तान है, इधर साइड ईरान है इस साइड। तो यहाँ पे आपको पाकिस्तान ईरान बॉर्डर पे आपको ये साइट मिलेगी, कौन सी, सुतका जेंडोर। ये लोकेशन देख रहे हो आप, तो ये आपको ध्यान में रखनी है। नाउ इसके बाद अगर आप देखो ये साइट सॉरी इस सिविलाइजेशन को, तो ये देखो ये लोकेशन कुछ इस तरह का था। तो इसके अकॉर्डिंग आपको ये मैप ध्यान में रखनी है। ऐसा देखोगे आप तो सबसे नॉर्थ में कौन सी है, मंडा। देन सबसे ईस्ट में कौन सी साइट है, आलमगीरपुर। सबसे साउथ में कौन सी है, दैमाबाद और वेस्ट में वेस्टर्न मोस्ट कौन सी है? सुतका जेंडोर, ठीक है। तो ये ध्यान में रखनी है, मैप थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ये रिमेंबर करके मैंने मीन्स याद हो सके इसलिए मैंने मैप दिखाया। देखते हैं आगे, कैपिटल सिटीज़ देख लेते हैं। इस सिविलाइजेशन की कैपिटल सिटी की अगर बात करें तो हड़प्पा और मोहनजोदारो है, मीन्स मेन सिटी जहाँ से एडमिनिस्टर किया जाता है तो उसको कैपिटल सिटी बोलते हैं। तो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं हड़प्पा का है Sahiwal district of Punjab, Punjab province of Pakistan, and Mohenjodaro का है ये है Larkana district of Sindh province of Pakistan, ठीक है। तो ये लोकेशन आप देख सकते हो। ऐसे डिस्ट्रिक्ट जानना कोई ज़रूरी नहीं है, आपको जस्ट ध्यान में रखो कि ये पाकिस्तान में है। हड़प्पा और मोहनजोदारो जो कैपिटल सिटी है दोनों जो है पाकिस्तान में है, ये आपको ये पूछा जा सकता है। रेयरली I think पूछा जाएगा कि ये सिंध में है या पंजाब में है, बट ऐसा नहीं है, वो कंट्री ही मोस्टली पूछते हैं, तो ध्यान में रखनी है आपको। मैं बता देता हूँ, डिस्ट्रिक्ट तक बता देता हूँ ताकि चीज़ें थोड़ा क्लियर रहे, ठीक है। पोर्ट सिटीज़ देख लेते हैं। लोथल, लोथल कहाँ है? गुजरात में। Then Sutkagen Dor already हम लोगों ने देखा वेस्टर्न मोस्ट साइट, ये कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है बलूचिस्तान में, Balochistan province of Pakistan. Then Allahdino, ये भी पोर्ट सिटी है। पोर्ट सिटी जहाँ से जो है क्या होती है, जहाज़ें जो हैं वो आ, निकलती हैं या फिर रुकती हैं, सामान जो है जहाज़ के थ्रू ले जाया जाता है। तो पोर्ट सिटी की अगर बात करें तो लोथल हो गई, सुतका जेंडा देख लिया हम लोगों ने। अलादीनो ये कहाँ है? अलादीनो सिंध प्रोविंस में पड़ता है पाकिस्तान में। लोकेशन आप साथ में देख लो। बालाकोट की अगर बात करें तो ये बलूचिस्तान में पड़ता है। एंड कुंटासी, कुंटासी कहाँ पड़ा? ये गुजरात में पड़ता है। तो ये आपको ध्यान में रखनी है। पोर्ट सिटी की अगर बात करी जाए तो पोर्ट सिटी जो है ये सारी हो गई, ठीक है। Now important sites देख लेते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के। हड़प्पा, इसके एक्सकेवेटर कौन थे? मीन्स जिन्होंने खुदाई करी, जिन्होंने खोजा, डिस्कवर करी इस साइट की, वो कौन थे? दयाराम सहनी। इन्होंने 1921 में खुदाई करी और बताया कि हड़प्पा जो है ये साइट हुआ करती थी, एक शहर हुआ करता था। इनका फ़ोटो है दयाराम सहनी का। हड़प्पा जो है फर्स्ट डिस्कवर साइट है, इसलिए हम लोगों ने देख लिया। कभी-कभी दयाराम सहनी के बारे में पूछ लिया जाता है, तो आपको ध्यान में रखनी है। Then Madhav स्वरूप वत्सा, इन्होंने भी खुदाई करी 1926 में, इन्होंने भी बताया कि हड़प्पा साइट हुआ करती थी। Then wheeler ने भी खुदाई करी। ये लोग अभी भी खुदाई कर रहे हैं, तो नया साइट अभी भी पता चल सकता है। तो खुदाई जनरली आर्कियोलॉजिस्ट लोग खुदाई करते रहते हैं, नया नया एविडेंस निकालते हैं। तो इस तरह से तीन जो है एक्सकेवेटर हो गए। दयाराम सहनी, इसको आपको ध्यान में रखना है, फर्स्ट इन्होंने किया था 1921 में। Then Madhav स्वरूप वत्सा 1926 में और व्हीलर जो है 1946 में। लोकेशन की अगर बात करें तो ये री, रावी रिवर के किनारे ये साइट आपको मिलेगी। ये इंडस रिवर सिस्टम हो गई, ये सारी जो है ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई इंडस रिवर की, ये इंडस रिवर हो गई, ये जो आप देख रहे हो ये इंडस रिवर हो गई जिसको मैंने लाइनिंग करा। इसमें ये ब्लैक कलर का जो देख रहे हो आप ये रावी रिवर हो गई, ठीक है। तो रावी रिवर के किनारे जो है ये साइट बसी हुई थी साहिवाल डिस्ट्रिक्ट में, पंजाब जो प्रोविंस है पाकिस्तान का, वहाँ पे, ठीक है। नाउ मोहनजोदारो, मोहनजोदारो जो है इसको नखलिस्तान भी कहते हैं, oasis of Sindh. Excavator Rakhal Das Banerjee, इन्होंने 1922 में इसकी खोज करी मोहनजोदारो की। देन व्हीलर 1930 में एंड मैके 1927 में। तो ये सारे एक्सकेवेटर हो गए, इन्होंने खुदाई करी और बताया मोहनजोदारो के बारे में। देन लोकेशन की अगर बात करें तो लोकेशन ये इंडस रिवर के किनारे है, बसा हुआ था मोहनजोदारो। इंडस रिवर ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, ये ब्लैक सॉरी रेड कलर में जो देख रहे हो, लाल कलर में, ये इंडस रिवर है और इसके किनारे लरकाना डिस्ट्रिक्ट में पड़ता था ये मोहनजोदारो। कहाँ पड़ता है लरकाना डिस्ट्रिक्ट? सिंध में, ठीक है, Sindh province of Pakistan. Now Chanhudaro next site देख लेते हैं एक्सकेवेटर के बारे में। मैके, इन्होंने खुदाई करी और बताया चन्हूदारो के बारे में 1925 में। देन एन जी मजुमदार, इन्होंने 1931 में बताया चन्हूदारो के बारे में, खुदाई करी और बताया। तो ये दो एक्सकेवेटर हो गए। लोकेशन की अगर बात करें तो चन्हूदारो जो है ये भी इंडस रिवर के किनारे ही बसा हुआ था, था। तो ये नवाब शाह डिस्ट्रिक्ट ऑफ सिंध में आपको मिलता, ये साइट जो है पड़ता है सिंध प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान में, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट अगर पूछा जाए, ऐसे जनरली पूछते नहीं है, तो नवाब शाह डिस्ट्रिक्ट में पड़े पड़ता है चन्हूदारो। मोस्ट मेनली आपको ध्यान में रखनी है कंट्री, कौन सी साइड जो है इंडिया में पड़ती है, कौन सी साइड जो है पाकिस्तान में पड़ती है। इससे ज़्यादा डीप में अगर आप दो तीन बार वीडियो देखते हो तो वो ध्यान में आ जाएगा, बट इम्पॉर्टेंट नहीं है उतना, बट दिया हुआ तो देख लिया हम लोगों ने। लोथल देख लेते हैं, एक्सकेवेटर कौन है, एस आर राव, इन्होंने उन्नीस सौ चौवन में खुदाई करी है, लोथल के बारे में बताया। Then along with Bhogava river, Bhogava river के किनारे ये साइट uh, आपको मिलेगी। ये जो है साबरमती रिवर है, स्काई ब्लू कलर में। साबरमती रिवर की ये जो है ब्लैक कलर में आप देख रहे हो, ये ट्रिब्यूटरी है, ये भोगवा रिवर है, ठीक है। तो भोगवा रिवर के किनारे जो है लोथल बसा हुआ था, था। और कहाँ पड़ता है ये? अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। ऑब्वियस गुजरात कहाँ पड़ता है? इंडिया में, ठीक है। तो ये हो गई अबाउट लोथल साइट।
सो नेक्स्ट देख लेते हैं कालीबंगा। कालीबंगा इसका क्या मतलब है? The bangles of black colour. ये साइट जो है इसके एक्सकेवेटर कौन कौन है? तो अमलानंद घोष, इन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में खुदाई करके बताया कालीबंगा के बारे में, इन्होंने खोज करी कालीबंगा की उन्नीस सौ इक्यावन में। Then B we लाल और बी के थापड़, इन्होंने उन्नीस सौ इकसठ में कालीबंगा की खोज करी, मीन्स कालीबंगा के बारे में बताया। लोकेशन की अगर बात करें तो ये घग्गर रिवर के किनारे, घग्गर रिवर, घग्गर हकरा रिवर आप बोल सकते हो। ये ये जो देख रहे हो आप हरियाणा, इंडिया में अगर बात करें तो हरियाणा राजस्थान से होते हुए ये पाकिस्तान में एंट्री करता है और पाकिस्तान में इसको हकरा बोला जाता है। तो घग्गर रिवर की अगर बात करें तो घग्गर रिवर के किनारे ये बसा हुआ है कालीबंगन। कहाँ पे? हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में, ठीक है। तो ये ध्यान में रखनी है आपको। नेक्स्ट देख लेते हैं बनावली साइट, ये कहाँ है? इसके एक्सकेवेटर की अगर बात करें तो आर एस बिष्ट, इन्होंने डिस्कवर करी बनावली की उन्नीस सौ तिहत्तर में। और लोकेशन की अगर बात करें तो घग्गर रिवर के किनारे ही है ये। घग्गर रिवर के किनारे कहाँ पड़ता है? हरियाणा में। हरियाणा में फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। हरियाणा कहाँ पड़ा? ऑब्वियस है, इंडिया में पड़ता है। नेक्स्ट साइट धोलावीरा है। धोलावीरा के बारे में देख लेते हैं। ये एक्सकेवेटर की अगर बात करें तो जेपी जोशी, इन्होंने खोज करी धोलावीरा की उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में। एंड लोकेशन की अगर बात करें तो ये लूनी रिवर के किनारे है। लूनी रिवर ये जो आप देख रहे हो ये वाला, ठीक है। तो लूनी रिवर के किनारे धोलावीरा बसा हुआ था। और लोकेशन की अगर बात करें तो कच्छ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में पड़ता है। गुजरात का है इंडिया में, ये तो आपको पता ही है। तो ये लोकेशन आप धोलावीरा का ये देख सकते हो, ठीक है। नाउ आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स देखेंगे। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में जो भी जानकारी है अभी तक वो on the basis of archaeological finds ही है। जो भी रिमेन्स मिले हैं बिल्डिंग के या जो भी चीज़ दिनचर्या में यूज की जाती थी लोगों के द्वारा, उनके रिमेन्स मिले हैं, तो उसी के बेसिस पे हम लोग Harappan सिविलाइजेशन के बारे में बताते हैं। और वो किस टाइप की हुआ करती थी, लोग दिनचर्या में क्या-क्या यूज करते थे, उसके बारे में इंफॉर्मेशन हम लोगों के पास है। तो आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स इंपॉर्टेंट हो जाता है। और सारी जो चीज़ें यूज की जाती थी या फिर बिल्डिंग्स थी वो सारी तो अभी तक हम लोग हज़ारों साल पहले की बात कर रहे हैं, तो अभी तक सर्वाइव कर पाना मुश्किल है। बट जो कुछ भी मिला है अभी तक में उसके बेसिस पे जो हम लोग, हम लोग के बारे में हम लोग इमेजिन कर पाए हैं, समझ पाए हैं, वो हम लोग अभी तक जानते हैं। तो मे बी इन फ्यूचर कुछ चीज़ें और ऐड हो और आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स और मिले। बुक में जो है वो बारी बारी से हम लोग देख लेंगे आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स, और जो इम्पोर्टेंट होगा वो मैं बता दूंगा। तो देख लेते हैं इम्पोर्टेंट जो साइट्स हैं इस सिविलाइजेशन के।
तो पहले हड़प्पा से देखते हैं। हड़प्पा से जो आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स मिले हैं, सिक्स ग्रेनरीज इन रो, ये जो आप देख रहे हो ये रिमेन्स मिला है, अवशेष मिला है बिल्डिंग का। ऐसा बिल्डिंग तो सर्वाइव कर नहीं पाएगा, ऑब्वियस हम लोग देख चुके हैं। कुछ बिल्डिंग है जो सर्वाइव कर पाई हैं, कुछ चीज़ें जो सर्वाइव कर पाई हैं, जो मिली हैं उसके बारे में देखेंगे। तो ये ग्रेनरी क्या होता है, अनाज को रखने के लिए, अनाज स्टोर करने के लिए जो बिल्डिंग होता है उसको ग्रेनरी कहते हैं। देन वर्किंग फ्लोर मिला है, वर्क्समैन क्वार्टर्स मिले हैं, वर्जिन गॉड गॉडेस का जो है वो सील पे मिला है। देन सीमेंट्री मिली है, ये जो आप देख रहे हो। तो इसका ये जो आप देख रहे हो ये नंबरिंग है, ये कुछ नहीं है। Then next stone symbols of lingam and yoni. Lingam क्या है, ये सेक्स ऑर्गन है मेल का, और योनि जो है ये फीमेल सेक्स ऑर्गन है। तो इसके जो है स्टोन सिंबल मिले हैं। Then sand stone statuette of male torso, ये इंपॉर्टेंट है, मेल टोर्सो आपको ध्यान में रखना है। ये ये जो आप देख रहे हो तो ये सैंड स्टोन का बना हुआ मेल टोर्सो मिला है, कहाँ से, हड़प्पा से। हड़प्पा जो साइट है, जब हड़प्पा मैं बोलूँ तो इसका मतलब साइट की बात हो रही है। और Harappan सिविलाइजेशन जो है, चूँकि ये हड़प्पा फर्स्ट डिस्कवर साइट है तो Harappan सिविलाइजेशन भी बोलते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन को, ये ध्यान में रखनी है आपको। तो इसके अलावा हड़प्पा से क्या क्या मिला है, तो steatite statuette of male dancer, ये क्या है, एक टाइप ऑफ स्टोन है, इसी का बना हुआ मेल डांसर का जो है मूर्ति मिला है। Then painted pottery, clay figure of mother goddess, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान में रखनी है कि क्ले से बना हुआ मदर गॉडेस का जो है एक मूर्ति कुछ इस तरह का, ये थोड़ा टूटा फूटा है, आ, ये सर्वाइव कर पाया है इस कारण से है, तो ये आपको ध्यान में रखनी है कहाँ से मिला है, हड़प्पा से मिला है। और ये ज़्यादातर साइड से देखे गए हैं, मे बी वो वर्शिप करते होंगे इनकी, ये जो गॉडेस है। Then wheat and barley in wooden mortar, then copper scale, crucible for bronze, copper made mirror, ये देख रहे हो आप कुछ रिमेन्स में इस तरह से मिला है। वैनिटी बॉक्स, डाइस, ये सारे चीज़ जो है, ये सारे जो फाइंड्स हैं आर्कोलॉजिकल फाइंड्स, वो मिले हैं हड़प्पा से, ठीक है, हड़प्पा साइट से। नाउ मोहनजोदारो से देख लेते हैं। मोहनजोदारो से ग्रेट ग्रेनरी, ये देख रहे हो, अवशेष बचा हुआ है, टूटा फूटा जो मिला है उससे हम लोग इमेजिन करते हैं। तो ये ग्रेट ग्रेनरी हो गई, वही अनाज को स्टोर करने के लिए बिल्डिंग था बड़ा सा। ग्रेट बात ये आपको ध्यान में रखनी है, ये पूछा जाता है बिकॉज ये जो है लार्जेस्ट बिल्डिंग है इस सिविलाइजेशन का, मीन्स इंडस वैली सिविलाइजेशन का सबसे बड़ा बिल्डिंग आपसे पूछा जाए लार्जेस्ट बिल्डिंग, तो आपको ध्यान में रखनी है ग्रेट बात है। और ये कहाँ से मिला है, मोहनजोदारो साइड से, ठीक है, ये देख रहे हो आप। तो ये कुछ इस तरह का स्विमिंग स्विमिंग पूल के तरह आपको देखने को मिलेगा।
तो ये ध्यान में रखनी है आपको। Now next देख लेते हैं, असेंबली हॉल मिला है, shell strip means assembly hall finds मिले हैं, रिमेन्स टूटा फूटा मिला है। पशुपति महादेव या फिर प्रोटो शिवा सील पे मिला है। सील ये देख रहे हो आप, सील मोस्टली जो है वो स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर शेप का हुआ करता था। और इसमें ये जो देख रहे हो आप, ये बैठे हुए जो दिख रहे हैं आपको, इनको पशुपति महादेव या फिर प्रोटो शिवा आप बोल सकते हो, इनका जो है वो ऐसे इमेज बनाया हुआ है। Then Mohenjodaro से नेक्स्ट देख लेते हैं, ब्रोंज इमेज मिला है of a nude women dancer. ये देख रहे हो आप, ये ब्रोंज का बना हुआ है और एक डांसिंग पोज में आप देख सकते हो इनको। Then steatite statuette of priest या फिर प्रीस्ट किंग, ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखनी, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। ये भी पूछा जाता है, bronze image of nude women dancer Mohenjodaro से मिला है कुछ इस तरह का। Then ये जो आप देख रहे हो प्रीस्ट या फिर प्रीस्ट किंग, ये दाढ़ी वाला जो बंदा है ये देख रहे हो फोटो में आप, ये भी आपको ध्यान में रखनी है, मोहनजोदारो से मिला है ये। Then Mohenjodaro से नेक्स्ट जो है ह्यूमन स्केलेटन्स हडल टुगेदर, ये मिला है साथ में। Then painted seal demi god, then clay figure of mother goddess, यहाँ से भी ये मिला है, तो आपको ध्यान में रखनी है, ये वैसे भी इम्पोर्टेंट है। हड़प्पा में भी हम लोगों ने देखा, मोहनजोदारो में भी है। A fragment of woven cotton, then brick kilns, brick का जो भट्टी होता है, ईंटा का जो भट्टी होता है वो भी मिला है, उसके अवशेष मिले हैं ऑफकोर्स। Then one thousand three hundred ninety eight seals मिले हैं, जो कि फिफ्टी सिक्स परसेंट है total seals of civilization, means Indus valley civilization से जो भी सील्स मिले हैं उसका फिफ्टी सिक्स परसेंट जो है वो मोहनजोदारो से मिला है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखनी है। दो मेसोपोटामियन सील्स मिले हैं यहाँ से एंड डाइस मिला है, तो ये सारे जो है ये मोहनजोदारो से मिले हैं आर्कोलॉजिकल फाइंड्स। Now Chanhudaro से देख लेते हैं, shell ornament makers and bead makers shops मिले हैं, दुकानें मिली हैं। Then दुकानों के अवशेष मिले हैं, ऑफकोर्स जब मैं बोल रहा हूँ तो आप अवशेष ही समझना, टूटा फूटा इस तरह से कुछ मिला है। Ink pot, lipstick, metal workers, then imprint of dog paws on a brick, brick पे डॉग पाव का इम्प्रिंट मिला है। Then terracotta model of a bullock cart, ये देख रहे हो मॉडल मिला है, तो ऑब्वियस है ये बुलक कार्ट हुआ करती होंगी तभी तो उसका छोटा मॉडल जो है वो बनाया गया है। Then ये मिला है एंड ब्रोंज टॉय कार्ट भी मिला है, ब्रोंज से भी बना हुआ मिला है और टेराकोटा से भी बना हुआ मिला है। तो ये टेराकोटा का हो गया, ये ब्रोंज का हो गया, ठीक है। Then City without citadel, Dhola sorry Chanhudaro जो है, चन्हूदारो को क्या कहते हैं? City without citadel. Citadel क्या होता है? टाउन प्लानिंग जो है कुछ इस तरह की की जाती थी कि कुछ एरिया जो है वो लोअर होता था, थोड़ा नीचे होता था, और कुछ एरिया जो है वो ऊंचा होता था। जो एरिया लोअर होती थी, नीचे होती थी, वहाँ जो टाउन बसी होती थी उसको क्या कहते हैं? लोअर टाउन कहते थे। और जो एक हाइट पे, पर्टिकुलर हाइट पे टाउन होती थी, बिल्डिंग्स होती थी, वो भी एक टाउन ही होता था, तो उसको क्या कहते थे? सीटाडेल कहते थे। तो बाकी जो साइट्स हैं मोस्टली आपको साइट्स में इस तरह का प्लानिंग दिख जाएगा जिसमें कि सीटाडेल होता है। जैसे मोस्टली आप देखोगे कोई भी टाउन तो एक प्लेन में बसा होगा, बट अगर Harappan सिविलाइजेशन की बात करें तो उसमें टाउन प्लानिंग इस तरह से की जाती थी कि प्लेन में तो बसते ही थे लोग, फिर एक पार्टिकुलर हाइट पे क्या किया जाता था, एक टाउन बसाया जाता था। वहाँ पे बिल्डिंग्स होती थी एडमिनिस्ट्रेटर की, या फिर जो भी बड़ी बड़ी जो बिल्डिंग्स मिली हैं लाइक ग्रेनरी, ग्रेट बाथ, ये सारे जो है ये आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, एक पर्टिकुलर हाइट पे, तो वो सीटाडेल बोला जाता था। तो चन्हूदारो में जो है सीटाडेल आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये ध्यान में रखनी है, नहीं मिलेगा, because city without citadel इसको बोला जाता है चन्हूदारो को। तो ये ध्यान में रखनी है कि कौन सा साइट है जहाँ पे सीटाडेल नहीं दिखा गया है प्लानिंग में, तो ये वाला पार्ट जो है ये नहीं देखने को मिला है, सिर्फ ऐसे प्लेन में लोग बसे हुए हैं, टाउन बसा हुआ है, चन्हूदारो कहते हैं जिसको, ठीक है। नाउ लोथल से देख लेते हैं जो जो आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स मिले। डॉकयार्ड इंपॉर्टेंट है, डॉकयार्ड ये अगर आप देखोगे कुछ इस तरह का, जैसे ये टाउन था, तो इसमें क्या था कि लोथल के साइड से जो रिवर बहती थी तो उस रिवर को एक पर्टिकुलर जो रेक्टेंगुलर शेप का एक डॉकयार्ड बनाया हुआ था उससे कनेक्ट किया गया था, जहाँ जहाज़ें जो आती थी वो रुकती थी और फिर सामान उतारा जाता था, मीन्स एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए यूज किया जाता था। तो ये डॉकयार्ड आपको एक आइडिया लेने के लिए ये इमेज आप देख लो, ऐसा कुछ उस टाइम का इमेज तो है नहीं अवेलेबल, बट ये ये आप ध्यान में रख सकते हो कि डॉकयार्ड जो है कहाँ से मिला है, लोथल से मिला है, ठीक है। Then rice husk, metal metal workers, then shell ornament और बीड मेकर शॉप यहाँ से भी मिले हैं। फायर अल्टर्स ये क्या होता है, पूजा करने के लिए आप अगर पूजा हिंदू धर्म में देखोगे तो पूजा में आपको इस तरह का दिख जाएगा, इसमें लकड़ी डाल करके ऐसे आग लगा करके वो पूजा करते हैं, ठीक है। कभी आपने अगर पूजा में कभी देखा होगा तो I think ध्यान में आ जाएगा। तो ये फायर अल्टर्स कहते हैं इसको, ये इमेज में आप देख सकते हो। Then terracotta figurine of a horse and double burial. Double burial का क्या मतलब है, इसमें मेल और फीमेल जो है सिंगल ग्रेव में, एक ही ग्रेव में, एक ही कब्र में जो है वो देखा गया मेल फीमेल दोनों को, ठीक है। तो उसको डबल बरियल कहते हैं। कहाँ से मिला है, लोथल से।
Then terracotta model of a ship मिला है यहाँ से ही, लोथल से ही। डाइंग वात, देन पर्सियन और या फिर ईरानियन जो भी बोलो, पर्सिया जो है अभी इसको मॉडर्न डे में ईरान कहते हैं, तो ईरानियन सील जो है वो भी मिले हैं। बहरेनियन सील भी मिले हैं लोथल से। और पेंटेड जार मिला है जिस पे बर्ड और फॉक्स बना हुआ है, ये ये देख रहे हो आप, कुछ इस तरह का। नाउ कालीबंगा से जो साइड फाइंड्स मिले हैं, आर्कोलॉजिकल फाइंड्स, वो देख लेते हैं। प्लॉग फील्ड सरफेस मिला है। Then seven fire altars already देख लिया हम लोगों ने, फायर अल्टर्स। डेकोरेटेड ब्रिक्स मिले हैं, फायर अल्टर्स ये देख रहे हो आप। ये अगर आपने नहीं देखा है पूजा वगैरह में तो फिल्म में भी आपको देखने को मिल जाएगा, और ऑब्वियस मैंने तो फोटो दिखाई दिया। Wheels of a toy cart ये भी मिला है। टॉय कार्ट की अगर बात करें तो ये हो गया, ये खिलौना है, तो इसका जो है व्हील मिला है, छोटा सा चक्का मिला है, तो ये ध्यान में रखनी है। मेसोपोटामियन सिलिंड्रिकल सील मिले हैं। मोस्टली जो आप इंडस वैली सिविलाइजेशन में देखोगे तो सील्स कैसी होती थी, या तो स्क्वायर हो गई या फिर रेक्टेंगुलर, मोस्टली रेक्टेंगुलर ही होती थी। तो मेसोपोटामियन के जो सील हैं वो सिलिंड्रिकल सील मिले हैं यहाँ से। तो मेसोपोटामिया मेसोपोटामियन जो सिविलाइजेशन हुआ करती थी वहाँ पे सिलेंड्रिकल सील भी यूज करते थे। सील मोस्टली जो है ट्रेड के लिए यूज करते थे, कंफर्मेशन के लिए। क्या करते थे, जैसे कि मान लो इस एरिया में ऐसे आगे देखनी थी हम लोगों को, ये एरिया हो गया, ठीक है, यहाँ से आप कुछ भेज रहे हो तो आप एक सील दे करके भेजोगे कि जिस एरिया में वो जाएगा फाइनली दिखाएगा सील कि ये आ, ये सामान आपका है और यहाँ से आया है, ठीक है। तो कंफर्मेशन के लिए वो सील यूज करते थे। अब ऐसा नहीं समझना सील वो आ, मतलब कॉइन वगैरह नहीं होता था सील, ऐसा कुछ, वो कंफर्मेशन के लिए ट्रेड में यूज करते थे। नाउ आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स देख लेते हैं फ्रॉम बनावली। बनावली से देखें अगर तो लैक ऑफ चेस बोर्ड या फिर grid iron pattern town planning देखने को मिला। चेस बोर्ड कुछ इस तरह का देखने को मिलता है और ग्रिड पैटर्न जो है वो आगे हम लोग देख लेंगे, आप बस ध्यान में रखो कि इस तरह का चेस बोर्ड जो होता है इस टाइप का कुछ जो है, जैसे ये रोड हो गया, बीच में ये सारे घर हो गए, तो इस तरह का कुछ पैटर्न होता था, उसके उस तरह का प्लानिंग होता था टाउन का। तो वो बनावली में आपको देखने को नहीं मिलेगा because lack of chess board जो है टाउन प्लानिंग ये आपको बनावली में देखने को मिला है। Lack of systematic drainage system, drainage system जो था वो काफ़ी बढ़िया था उस टाइम पे, इंडस वैली सिविलाइजेशन की अगर बात करें, वो अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम होता था। जैसे रोड हो गई तो उसके अंदर अभी जो हम लोग देखते हैं रोड के अंदर से जो है ड्रेन ड्रेनेज निकलती है, नाली निकलती है और सारे घर से कनेक्टेड होती है और फिर वो जितनी भी वो वाटर निकलती है, पानी निकलती है घर से, गंदा जो हो गया नाला के थ्रू, वो निकल जाता है, ठीक है। तो ये सिस्टमेटिक जो ड्रेनेज सिस्टम है, एक सिस्टमेटिक तरीके से बना हुआ, ये बनावली में देखने को नहीं मिला है, ठीक है। Toy plough, then clay figure of mother goddess. Dholavira से जो आर्कोलॉजिकल फाइंड्स मिले हैं वो देख लेते हैं। ये जो है यहाँ पे आपको यूनिक वाटर हार्नेसिंग सिस्टम देखने को मिलता है। ये जो आप देख रहे हो इमेज, इसमें आप देख सकते हो ये वाटर काफ़ी बड़े रिजर्वॉयर में आपको देखने को मिलेगा। तो वाटर को जो है काफ़ी भारी मात्रा में रिजर्व किया जाता था धोलावीरा में, ठीक है। तो जब भी water harnessing system, water unique water harnessing system या फिर एक जायंट वाटर रिजर्वायर की बात होगी कि ये किस साइड से मिली है, तो आपको ध्यान में रखनी है धोलावीरा। धोने से आपको ध्यान में रखना है, जब धोना होता है ना, हाथ धोना या फिर मुंह धोना, जो भी आप समझो, तो उसके जस्ट याद कर रखने के लिए बता रहा हूँ, तो आप रिलेट कर सकते हो। धोते हम वाटर से ही हैं, तो वाटर ये पूछा जाता है एक्चुअली कि यूनिक वाटर हार्नेसिंग सिस्टम या फिर जायंट वाटर रिजर्वायर कहाँ से मिला है, तो वो आपको ध्यान में रखनी है धोलावीरा। अब जैसे भी याद रखो, ध्यान में रखो। अ लार्ज वेल और बाथ देखने को मिला है, जैसा कि आप देख रहे हो। तो वाटर को लेकर के ये लोग काफ़ी सतर्क थे और काफ़ी मतलब बढ़िया व्यवस्था था वाटर का, रिजर्वर थे बड़े बड़े से। Then ये ओनली साइट है जिसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है और ये तीन पार्ट में डिवाइडेड था। मीन्स अगर मोस्टली आप साइट्स देखो इंडस वैली सिविलाइजेशन की, तो वो दो पार्ट में डिवाइडेड थी। टाउन प्लानिंग जो होता था वो दो पार्ट में की जाती थी। एक तो लोअर टाउन हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, और एक होता था अपर टाउन जिसको सिटाडेल बोलते थे, थोड़ा हाइट पे होता था। बट इसमें अगर आप देखोगे धोलावीरा में तो ये तीन पार्ट में डिवाइडेड थी। जैसे ये देख लो जस्ट अ सेकेंड, ये जो आप देख रहे हो इमेज, इसमें आप देख रहे हो लोअर टाउन है, ये वाला एरिया लोअर टाउन हो गया। एंड uh, ये एक मिडिल टाउन होता था, इसमें एक्स्ट्रा क्या ऐड, क्या ऐड हुआ, मिडिल टाउन, और अपर टाउन को तो सिटाडेल बोलते ही थे। तो ये तीन पार्ट में डिवाइडेड था, lower town, middle town and upper town, या फिर अपर टाउन को आप सिटाडेल बोल सकते हो। इस इमेज में भी आप देख सकते हो, ये जो हो गया ये लोअर टाउन हो गया, यहाँ पे जो देख रहे हो आप ये मिडिल टाउन हो गया एंड ये सिटाडेल हो गई, ठीक है। तो ये तीन पार्ट में डिवाइडेड था। और एक लार्जेस्ट Harappan इंस्क्रिप्शन की अगर बात करी जाए जो कि सिविक पर्पस के लिए यूज किया गया था, ये धोलावीरा से ही मिला है। Then stadium मिली है, मीन्स उसके रिमेन्स मिले हैं ऑफकोर्स।
सुरकोदा से देख लेते हैं जो आर्कोलॉजिकल फाइंड्स मिले हैं, तो बोन्स ऑफ हॉर्स मिले हैं, then Oval grave मिली है और पोर्ट बरियल्स मिले हैं। क्या मतलब हुआ इसका, जस्ट अ सेकेंड, ये देख लो आप। पोर्ट बरियल का क्या मतलब है, ये जो है क्या होता था कि कोई छोटा बच्चा मरता है, ठीक है, या कोई बेबी है, उसके डेड बॉडी को क्या करते थे, पोट में मिट्टी के बर्तन में डाल करके और फिर उसको गाड़ते थे, तो उसको क्या बोलते थे, पोट बरियल, ठीक है। ओवल ग्रेव आप देख रहे हो ये। Then horse के, हॉर्स के क्या मिले, बोन्स मिले, तो ये सारे सुरकोदा से मिले हैं। Then आगे अगर देखें दैमाबाद, ये आर्कोलॉजिकल फाइंड्स दैमाबाद से, दैमाबाद जो साइट है वहाँ से ब्रोंज इमेजेस मिले हैं। किसके किसके, तो chariot with chariot, charioteer with chariot, ये जो देख रहे हो साथ में ये रथ के तरह है, इसमें ये जो जानवर है, मान लो घोड़ा, घोड़ा का ही बनाया होगा, तो ये घोड़ा है, तो घोड़ा के साथ से सारथी भी है, मतलब चलाने वाला बंदा भी इस रथ पे आपको देखने को मिलेगा। तो रथ और उसका सारथी, रथ चलाने वाला, ठीक है। तो ऐसा इमेज देखने को मिला है, ऐसा इमेज मिला है ब्रोंज का। Then ox का ब्रोंज इमेज मिला है, ये जो देख रहे हो, एलिफेंट का मिला है एंड राइनोसेरोस का मिला है। Now common features देख लेते हैं। मेजर सिटीज़ जो इंडस वैली सिविलाइजेशन की थी उसमें आपको कुछ फीचर्स जो है सेम देखने को मिल जाता, उसमें से जो इम्पोर्टेंट है वो देख लेते हैं। जैसे सिस्टमेटिक टाउन प्लानिंग, ये ग्रिड सिस्टम पे बेस्ड था। ग्रिड क्या होता है, अगर वर्टिकली लाइन हो और कुछ हॉरिजेंटल लाइन हो और वो एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करे, परपेंडिकुलर हो, तो उस केस में वो क्या करते हैं, लाइंस ग्रिड बनाते हैं। तो इस तरह का कुछ सेटअप हुआ करता था सिटीज़ का। इसमें ये जो आप देख रहे हो इस तरह का रोड होता था, सड़क होती थी और सड़क जो है ये ग्रिड के तरह होती थी। और फिर जैसे ये सारे जो स्काई ब्लू कलर में आप देख रहे हो ये हाउसेज हो गए लोगों के, और ये सड़क से कनेक्टेड होती थी और फिर ये सड़क जो है मेन सड़क में जाकर मिल जाती थी। जैसे ये मान लो मेन सड़क है ये वाली, तो इसमें सारा सड़क जो है वो आकर के 90 डिग्री पे मिलेगी। तो इस तरह का कुछ प्लानिंग होता था उन लोगों का। इसको सिस्टमेटिक टाउन प्लानिंग जो है बोला जाता है on the lines of grid system. तो ये ध्यान में रखनी है आपको। Then next feature जो है कॉमन फीचर, वो बर्न्ट ब्रिक देखने को मिला कंस्ट्रक्शन में। कंस्ट्रक्शन में जो है वो बर्न्ट ब्रिक जो अभी हम लोग देखते हैं उसको ब्रिक को जला करके मजबूत किया जाता है। तो मिट्टी से जब बन जाता है ना तो उसको शेप देने के बाद उसको भट्टी में डालते हैं, फिर गर्म करते हैं तो ये स्ट्रांग हो जाता है, ठीक है, पक जाता है, तो उसको बर्न्ट ब्रिक कहते हैं। बर्न्ट ब्रिक कंस्ट्रक्शन में देखने को मिला है, जैसा कि आप देख रहे हो साइड में। देन कॉमन फीचर्स में नेक्स्ट जो है वो फोर्टिफाइड सिटाडेल है। सीटाडेल जो है मोस्टली देखने को मिला है इन साइट्स जो भी हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की, तो उसमें आप देखोगे कि फोर्टिफाइड होता था, सीटाडेल जो है फोर्टिफाइड होता था। और एक्सेप्शन चन्हूदारो है, ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं चन्हूदारो में जो है वो सीटाडेल नहीं है, ये सिटी विदाउट सीटाडेल इसको बोला जाता है चन्हूदारो को। सीटाडेल ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। सीटाडेल का क्या मतलब है, वो लोअर टाउन जो है उसके कंपेरिजन में थोड़ा हाइट पे होता था वो टाउन, उसको सीटाडेल बोलते थे। और सीटाडेल, चूँकि सीटाडेल में मोस्टली ग्रेट जो बिल्डिंग्स हुआ करती थी, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, जैसे ग्रेनरी हो गई, ग्रेट बाथ हो गई, या फिर एडमिनिस्ट्रेटर हो गए, उनके हाउसेज हुआ करते थे, तो उनको सेफ रखने के लिए, सेफ्टी के लिए फोर्टिफिकेशन किया जाता था, किलाबंदी किया जाता था, तो वो आपको देखने को मिलता सीटाडेल में, ठीक है। तो सीटाडेल जो है वो फोर्टिफाइड देखने को मिला है, ये भी कॉमन फीचर है, मतलब मोस्टली सिटीज़ में देखने को मिली है इंडस वैली सिविलाइजेशन के। अंडरग्राउंड जो है ड्रेनेज सिस्टम देखने को मिलता, मीन्स ड्रेनेज का जो सिस्टम था वो क्या होता था, ढका होता था, वो अंडरग्राउंड होता था, ठीक है। सिंपल सी चीज़ें हैं। धोलावीरा के बारे में ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, जायंट वाटर रिजर्वर जो है वो धोलावीरा में आपको देखने को मिलेगा, ये वाला फोटो हम लोगों ने देखा था। नेक्स्ट देख लेते हैं लार्जेस्ट साइट की अगर बात करें, इंडस वैली सिविलाइजेशन की लार्जेस्ट साइट कौन सी है, तो वो है मोहनजोदारो, ठीक है। मोहनजोदारो सिंध प्रोविंस में है, पाकिस्तान में। और सिंध में अगर पूछा जाए, ऐसे पूछा जाता नहीं है, बट सिंध में पूछा जाए कौन सी डिस्ट्रिक्ट, तो लरकाना डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। बट अगर लार्जेस्ट इंडियन साइट की बात करी जाए, ये तो हो गई कि largest site of Indus valley civilization, but सारे साइट में अगर इंडिया में देखा जाए, मोहनजोदारो इंडिया में नहीं है, बट इंडियन साइट्स को कंपेयर किया जाए और आ, फिर देखा जाए तो कौन सी साइट बड़ी है, लार्जेस्ट है, राखी गढ़ी, ठीक है। सुरकोतदा, सुरकोतदा जो है ये पड़ता है कच्छ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। ये ओनली साइट है इंडस साइट जहाँ पे घोड़े का जो है वो रिमेंस मिला है, ठीक है, घोड़े का अवशेष मिला है, रिमेंस ऑफ अ हॉर्स जो है वो मिला है, ठीक है। नाउ कल्टीवेशन के बारे में देख लेते हैं। कल्टीवेशन की अगर बात करी जाए तो इसके एविडेंस मिले हैं राइस के, कहाँ से, लोथल से और रंगपुर से। लोथल और रंगपुर दोनों गुजरात में पड़ता है। ये स्काई ब्लू कलर में ये जो मैप देख रहे हो ये गुजरात है।
और यहाँ ही दोनों साइट मिलती है, है लोथल और रंगपुर। यहाँ पे राइस के एविडेंस मिले हैं, ठीक है, राइस के होने के एविडेंस मिले हैं। Then wheat barley ये मेन क्रॉप है, मतलब हुआ करती थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की। अदर क्रॉप्स की अगर बात करें तो डेट, मस्टर्ड, शीशम, कॉटन ये सारे हुआ करते थे। और कॉटन में एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम कॉटन जो है वो इंडस पीपुल ने ही ग्रो किया था। आपको ध्यान में रखनी है कि इंडस पीपुल फर्स्ट थे जिन्होंने प्रोड्यूस किया था कॉटन पूरे वर्ल्ड में, ठीक है, फर्स्ट टाइम है, इस कारण से कभी पूछ लिया जा सकता है। एनिमल देख लेते हैं, एनिमल के बारे में। एनिमल लगभग सारे आपको देखने को मिलेंगे, सीप, गोट, ऑक्स, ऑक्सन, जैसे ऑक्स का हो गया, then buffalo, boar, hump and humpless bull, dog, cat, pig, fowl, deer, tortoise, elephant, camel, rhinoceros, tiger. Lion को छोड़ के मोस्टली आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ पे हुआ करते थे। मीन्स वो लोग अवेयर थे, लायन के बारे में उनको जानकारी नहीं थी, लायन नहीं हुआ करती होगी। फ्रॉम अमारी, अमारी जो है वो प्लेस कहाँ है, सिंध प्रोविंस में। ये जो देख रहे हो आप ग्रीन कलर में, ये सिंध प्रोविंस होगी और पाकिस्तान। तो यहाँ अमारी पड़ता है, यहाँ से सिंगल स्टैंड मिले हैं इंडियन राइनोसोरस के, ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखनी है आपको। Now trade के बारे में देख लेते हैं। ट्रेड जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, वो इनलैंड ट्रेड भी हुआ करती थी और फॉरेन ट्रेड भी हुआ करती थी। मीन्स इनलैंड की अगर बात करें, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गई। ये एशिया का कुछ मैप जिसकी रिक्वायरमेंट है जो मैं दिखाना चाह रहा था वो है, ठीक है। तो यहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन होगी। और इनलैंड ट्रेड का क्या मतलब है, खुद जो इंडस वैली की जो साइट्स थी वो खुद में ट्रेड करे तो इनलैंड ट्रेड होगी। और फॉरेन ट्रेड अगर इस इंडस वैली सिविलाइजेशन बाहर किसी कंट्री से, किसी अदर सिविलाइजेशन से अगर ट्रेड करते हैं तो उस केस में इनको वो फॉरेन ट्रेड हो गया। जैसे अभी है इंडिया में खुद किया तो इनलैंड, बाहर अगर कर रहे हैं तो फॉरेन ट्रेड हो गई। तो कौन सी जो एरिया थी जहाँ से ट्रेड होते थे, तो मेसोपोटामिया या सुमेरिया भी बोल सकते हो, मॉडर्न डे इराक में है ये, ये वाला एरिया। एंड बहरीन, बहरीन यहाँ पे ये देख रहे हो, यहाँ पे छोटा सा कंट्री है, तो यहाँ से ट्रेड होता था। और वैसे ये मेसोपोटामिया जो था उस समय सिविलाइजेशन था, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, तो उसके बारे में वर्ल्ड हिस्ट्री में देखेंगे हम लोग, अभी आपको ध्यान में रखनी। तो कुछ ट्रेड ये हो गया। नाउ एक ये इंपोर्ट देख लेते हैं। इंपोर्ट ऑफ गोल्ड, इंपोर्ट्स जो है वो किया जाता था गोल्ड का, सिल्वर का, then tin का, ये सब एक्सपोर्ट किए जाते थे। तो सिविलाइजेशन में आप देखोगे कि ये सारे जो हैं एक्सपोर्ट किन किन जगहों से किए जाते हैं, ये दिया हुआ है, थोड़ा देख लेते हैं। कोल्लड़ से गोल्ड जो है, कोल्लड़ जो कर्नाटका में पड़ता है, ये लोकेशन देख रहे हो आप, यहाँ से गोल्ड इंपोर्ट किया जाता था, मंगवाया जाता था।
देन अफगानिस्तान से मंगवाया जाता था। अफगानिस्तान ये जो आप देख रहे हो, एक्चुअली पहले कुछ ऐसी जो अभी हम लोगों ने बॉर्डर बना रखी है, पहले ऐसा कुछ था नहीं, इसलिए ये आप अभी के हिसाब से देखो तो अफगानिस्तान यहाँ पड़ा। उस टाइम पे भी यहीं था, मीन्स बॉर्डर नहीं थी, सरहदें नहीं थी, तो ये वाला एरिया, ठीक है, इसलिए मैंने सर्कुलर वे में दिखा दिया मैंने, ताकि आपको ध्यान में रहे कि ये एरिया से जो है वो इम्पोर्ट होता था गोल्ड। देन पर्सिया से, ईरान से, ईरान ये कंट्री हो गई यहाँ पे, तो गोल्ड जो है इन सारे एरिया से इंपोर्ट किया जाता था। देन सिल्वर कहाँ से इंपोर्ट किया जाता था, तो सिल्वर अफगानिस्तान से, ये वाला एरिया। देन पर्सिया से, पर्सिया यही ईरान को ही पर्सिया, अभी मॉडर्न में टाइम में इसको ईरान कहते हैं, पहले पर्सिया कहते थे, तो यहाँ से। एंड साउथ इंडिया से, ठीक है, साउथ इंडिया ये ये वाला पार्ट हो गया, तो यहाँ से भी क्या किया जाता था, इंपोर्ट किया जाता था। मैं सिल्वर जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन में लाया जाता था, व्यापार व्यापार लोग करते थे तो लाते थे। देन कॉपर क्या कहाँ कहाँ से मंगवाया जाता था, खेतरी से, खेतरी राजस्थान में पड़ा। देन बलूचिस्तान से, बलूचिस्तान ये एक प्रोविंस है पाकिस्तान का, वहाँ से। एंड अरेबिया से, ठीक है, तो ये हो गया। नाउ टीन की बात कर लेते हैं। टीन कहाँ से इंपोर्ट करते थे, अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान ऑलरेडी देख चुके हैं हम लोग, ये वाला एरिया। देन बिहार से, बिहार यहाँ ये एरिया, ये वाला जो हो गया, ठीक है। तो टीन में आपको ध्यान में रखनी है कि इन दो जगहों से इंपोर्ट किया जाता था। Then lapis lazuli and sapphire, ये स्टोन था, ठीक है, ये स्टोन क्या करते थे वो लोग, मेनली क्या करते थे वो माला वगैरह होता ना, उसको बनाया जाता था। तो ये प्रीशियस स्टोन जो है वो बाकी कामों में भी यूज करते होंगे वो लोग, मोस्टली जो है वो डेकोरेशन में ही यूज होता था। तो वो कहाँ से इंपोर्ट करते थे, बडक्सान, बडक्सान कहाँ पड़ा, अफगानिस्तान में, ठीक है, यहाँ से इंपोर्ट करते थे। देन जेड, ये भी स्टोन ही है, प्रीशियस स्टोन में आता है। देन ये सेंट्रल एशिया से, ठीक है, ये वाला पार्ट सेंट्रल एशिया में ये सारा आ जाता है, कार्नेशन आ गए। देन स्टेटाइट, ये एक रॉक है, ठीक है, ये देख रहा हूँ, तो इससे मोस्टली जो है सील बनाया जाता था। ये कहाँ से इंपोर्ट करते थे, शहर ए सोख्ता, शहर ए सोख्ता कहाँ है, ईरान में है। एंड किरथार हिल जो पाकिस्तान में पड़ता है वहाँ से, ठीक है, तो ये हो गई। देन अमेथिस्ट, ये आप देख रहे हो, ये महाराष्ट्र से इंपोर्ट किया जाता था, महाराष्ट्र से मंगवाया जाता था। देन एगेट, देन चेल्सीडोनीज और कार्नेलियंस, ये सारे स्टोन है। तो ये सारे कहाँ से इंपोर्ट करते थे? सौराष्ट्र और वेस्ट इंडिया से, ठीक है। तो सौराष्ट्र हो गया, या गुजरात में देख रहे हो, यहाँ पे वेस्ट इंडिया, ठीक है। वेस्ट में थोड़ा बहुत ध्यान में रखना है, बस ऐसे दिया हुआ था देख लिया हम लोगों ने। Now export देख लेते हैं। ये तो हुआ कि मंगवा रहे थे वहाँ से, अफगानिस्तान से, ईरान से, बट एक्सपोर्ट क्या क्या चीज़ करते थे, भेजते थे क्या, बेचते थे क्या, ठीक है। तो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की एक्सपोर्ट होती थी, कॉटन, कॉटन गुड्स की एक्सपोर्ट होती थी, टेराकोटा फिगरिन, टेराकोटा की जो मूर्तियाँ हैं वो एक्सपोर्ट होती थी। पोटरी हो गई, मिट्टी के बर्तन, सर्टेन बीड्स जो है वो चन्हूदारो से देखने को मिला है। ये बीड्स देख रहे हो, माला बनाने में यूज होता था, तो डेकोरेशन में ये सब मेन, मेनली जो है वो फीमेल पहनती थी, बट मेल में भी कभी-कभी देखा गया है। तो ये हो गई चन्हूदारो से। कोच सेल, ये जो देख रहे हो शंख, ये अलग-अलग तरीके के शंख जो है वो भी एक्सपोर्ट किया जाता था। एक्स, ये जो है कोच सेल, ये लोथल से हो गई। एवोरी प्रोडक्ट्स, इवोरी जो हाथी के दांत से जो बनी हुई प्रोडक्ट उसको भी एक्सपोर्ट किया जाता था। कॉपर हो गई, कॉपर के इम्प्लीमेंट्स या कॉपर, ये भी एक्सपोर्ट किए जाते थे। तो ये सारे हो गए। Now interesting feature कुछ हैं, जैसे आयरन के बारे में इन लोगों को जानकारी नहीं थी। Harappan सिविलाइजेशन या इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग जो है आयरन के बारे में नहीं जानते थे, ये ध्यान में रखनी है। तो आयरन आपको पता ही है, लोहा, और ये इसके बारे में जानकारी नहीं थी, ये ध्यान में रखनी है आपको। Then next जो है लायन के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ। लायन जो है एनिमल में लायन के बारे में इन लोगों को जानकारी नहीं थी, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि लायन की जानकारी नहीं थी। तो दो चीज़ें हो गई, आयरन की जानकारी नहीं थी और लायन की जानकारी नहीं थी इंडस पीपुल के लोगों को, ठीक है। इंडस पीपुल को पीपुल का फिर लोग भी बोल रहा हूँ मैं <laughs> कोई नहीं। Then Sumerian text की बात कर लेते हैं। सुमेरियन टेक्स्ट जो है ये बताता है ट्रेड रिलेशन विथ मेलुहा, ठीक है। इसमें अगर इसका टेक्स्ट देखोगे तो वो बताता है कि इन लोगों का ट्रेड रिलेशन जो है मेलुहा के साथ था। और मेलुहा किसको बोला जाता है? मेलुहा जो है वो इंडस रीजन को ही बोला जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखने कि सुमेरियन टेक्स्ट में अगर आप पढ़ रहे हो तो आप उसमें मेलुहा लिखा रहेगा तो आप समझ जाना कि इंडस रीजन की बात हो रही है। तो अगर आप पढ़ते हो तो दो साइट्स जो हैं वो अफगानिस्तान में मिली हैं इस सिविलाइजेशन की, सतुगई और मुंडी घाट। ये एशिया का मैप हो गया, एशिया पूरा एशिया नहीं है, इसमें से कुछ रसा, यहाँ का रसा गायब है। फिर इस साइड आप देखोगे नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, तो ये जो मैप का रिक्वायरमेंट है वो देख सकते हो आप।
यहाँ पे ये ब्लैक कलर में जो देख रहे हो ये अफ़गानिस्तान का मैप है और अफ़गानिस्तान में दो साइट्स मिली हैं, कौन सी कौन सी, तो सतुगई एंड मुंडीगाक, ठीक है। सुमेरियन टेक्स्ट जो है ये दो इंटरमीडिएट स्टेशन के बारे में भी मेंशन करती है, कौन सी कौन सी, तो डिलमुन जो कि बहरीन में पड़ता है, बहरीन ये स्काई ब्लू कलर में छोटी सी कंट्री जो आप देख रहे हो ये बहरीन हो गई। यहाँ पे डिलमन जो है वो इंटरमीडिएट स्टेशन था, मीन्स ट्रेड के टाइम पे यहाँ पे बीच में जो है लोग रुकते थे ट्रेडिंग के टाइम पे, ठीक है। जैसे इसके थ्रू ट्रेड होता था, ये ट्रेड के रास्ते में आता था, तो इसलिए इंटरमीडिएट स्टेशन हो गया। Then Dilmun area location आप यहाँ देख सकते हो। Now next जो है वो मक्कन, माकन जो है ये भी इंटरमीडिएट स्टेशन, तो दो intermediate station Dilmun and Makan. Makan जो है मकरान कोस्ट में मिलेगा आपको, मकरान कोस्ट कहाँ पे, ईरान में, ठीक है। ईरान, ये जो ग्रीन कलर का मैप देख रहे हो ये ईरान है। नाउ दो साइट्स जो है वो वहाँ से जो सील्स मिली है, कुछ सील मिली है जो कि Harappan सील है, ठीक है। तो ये जो देख रहे हो आप मैप, यहाँ पे ये मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन है और मेसोपोटामियन की सिविलाइजेशन की दो साइट कौन सी कौन सी, सूसा और उर। तो सूसा आप मैप में यहाँ देख सकते हो एंड उर भी यहीं पे है। ये जो देख रहे हो आप ये पर्शियन गल्फ है, तो दोनों जो है कोस्ट पे ही पड़ता है, मीन्स पर्शियन गल्फ के किनारे ही है सूसा और उर, ठीक है। तो ये दोनों साइड से जो है Harappan Harappan सील्स मिले हैं, ठीक है, Harappan सिविलाइजेशन के सील्स मिले हैं। इसका मतलब यह है कि ट्रेडिंग होता था तो वहाँ से सील मिला है, ट्रेडिंग के पर्पज़ से ही सील्स को यूज करते थे। हड़प्पन्स जो है वो पहले पीपल थे जिन्होंने कॉटन प्रोड्यूस किया, ये ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। नया क्या है, इसको जो है सिंडॉन कहा जाता था ग्रीक के द्वारा, तो आपको ध्यान में रखनी है। कॉटन की बात करी जाए, ग्रीक्स अगर लिख रहे हैं तो कॉटन को क्या लिखेंगे, सिंडन, तो आपको समझ लेना है, ठीक है। कॉटन आप ये देख सकते हो फिगर में, कुछ इस तरह का पौधा होता है, उसमें ये ये वाला जो पार्ट है, तो इससे क्लोथ्स वगैरह बनती है, ठीक है। तो इसको कॉटन को ही सिंडन बोला जाता था ग्रीक्स के द्वारा। Then यहाँ पे कोई कॉइन का जो है एविडेंस नहीं मिला है यहाँ से, इस सिविलाइजेशन से। इसका क्या मतलब है, बार्टर सिस्टम होता था, किस लिए, ये कुछ भी मतलब एक्सचेंज के लिए बार्टर सिस्टम यूज करते थे। ये मेथड ऑफ एक्सचेंज में क्या होता है अगर बात करें तो इसमें मनी इन्वॉल्व नहीं होता है इस सिस्टम में। बार्टर सिस्टम में जो हम लोग सामान से ही सामान को लेते हैं, जैसे ये दो बंदा है मान लो, तो इसने इसके पास मुर्गी है और इसके पास सेब है, तो इस बंदे को मुर्गी चाहिए और इस बंदे को मे बी सेब चाहिए, तो क्या करेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे। ये बोलेगा कि तुम मेरा मुर्गा ले लो और मुर्गी मुर्गा जो भी है, और ये बोलेगा कि तुम मेरा सेब ले लो। तो सामान से अगर आप एक्सचेंज करते हो, यहाँ पे क्या होगा, कोई भी मनी इन्वॉल्व नहीं होगा, ठीक है, मनी का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। एक सामान के लिए दूसरा सामान देंगे, तो उस केस में क्या बोलेंगे, इस सिस्टम को क्या बोलेंगे या मेथड ऑफ एक्सचेंज को क्या बोलेंगे, बार्टर सिस्टम, ठीक है, समझ हो गए आप I think. Now ancient port जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, वो कौन है, लोथल। ये भी ध्यान में रखनी है, सबसे पुरानी पोर्ट पूछी जाए, पोर्ट बंदरगाह कहते हैं हिंदी में, वहाँ पे पानी वाली जहाज़ जो है वो आती है एक्सपोर्ट इंपोर्ट में जो है वहाँ पे आकर के। जैसे ट्रेन की अगर बात करें तो ट्रेन जो है स्टेशन पे लगता है, रेलवे स्टेशन होता है, उसी तरह जहाज़ जो है पानी वाला वो पोर्ट पे आकर के रुकता है, वहाँ पे जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो काम होता है वो करते हैं। तो लोथल है, ठीक है। एंशिएंट अगर पोर्ट की बात करी जाए तो लोथल है, इंडस वैली सिविलाइजेशन। लोथल की लोकेशन हम लोग देख चुके हैं ऑलरेडी। इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है प्राइमरली अर्बन था, प्राइमरली अर्बन था मीन्स ये अर्बन और रूरल के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। इसमें नेक्स्ट देख लेते हैं। अगर पॉलिटी की बात करी जाए कि किस टाइप का पॉलिटी था, नेचर ऑफ पॉलिटी की बात करी जाए तो ऐसा लगता है कि रूलिंग अथॉरिटी जो थे, जो रूल कर रहे थे, वो क्लास ऑफ मर्चेंट थे। मीन्स मर्चेंट लोग जो थे वो प्रोस्पेरस थे और वही जो है एडमिनिस्ट्रेशन संभालते थे, रूलिंग का काम उन्हीं का था, ठीक है। तो ये है, बाकी कुछ बेटर एविडेंस नहीं है जिसके थ्रू बोला जा सके कि हाँ कौन थे जो जो रूल करते थे, ठीक है। Then Harappan people जो थे वो पूजा तो करते थे बट टेंपल में नहीं करते थे। मीन्स कोई टेंपल अभी तक निकला नहीं है। अभी जो एक्सकवेशन पहले भी जो हुआ या अभी तक जो भी एक्सकवेशन चल रही हैं, साइट जितनी भी साइट्स मिली हैं अभी तक में, वहाँ पे कहीं पे भी टेंपल नहीं मिले हैं। ये आपको ध्यान में रखनी है, टेंपल नहीं मिले हैं। तो इससे ये प्रूफ होता है कि वो लोग वर्शिप टेंपल में नहीं करते थे, बट स्टैचूज़ या फिर फिग, फिगरिन जो है वो तो मिले हैं। इससे ये कंफर्म होता है कि उनका किस टाइप का मतलब रिलीजन था, ठीक है, एक आइडिया मिल जाता है। और वो पूजा करते थे बट टेंपल में नहीं करते थे, ये ध्यान में रखना है। ऐसा नहीं करना कि पूजा ही नहीं करते थे, पूजा करते थे, वर्शिप करते थे, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं मदर गॉडेस की जो क्ले की जो मूर्ति है तो वो शो करती है कि पूजा किया जाता था, ठीक है, वर्शिप होती थी। मोस्ट कॉमनली फिगरिन जो कि मदर गॉडेस की है, मातृ देवी या शक्ति भी बोलते हैं, ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। तो इससे ये कंफर्म होता है कि ज़्यादातर साइट से ये मिली हैं, तो हो सकता है वो पूजा करते थे बट टेंपल में नहीं करते थे। अभी जो हम लोग टेंपल बनाते हैं वैसा कुछ नहीं था। और प्रिवेलेंस ऑफ योनि वर्शिप था, मीन्स फीमेल सेक्स ऑर्गन की पूजा करते थे। Then chief male organ sorry chief male deity की अगर बात करी जाए तो वो कौन थे? पशुपति महादेव। ये सील पे इनका जो ये फोटो देख रहे हो आप, ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखना है। इनको लॉर्ड्स लॉर्ड ऑफ एनिमल्स बोला जाता है, प्रोटोशिवा भी बोल सकते हो आप। ये इसमें जो है यौगिक पोस्चर में बैठे हुए हैं और अगर आप इस सील को गौर से देखोगे तो ये कुछ जानवरों से जो है, कुछ एनिमल से जो है सराउंडेड है। कौन से कौन से? चार एनिमल है। तो एलिफेंट ये देख रहे हो आप, ये इसके जस्ट नीचे थोड़ा टूट फूट गया है, काफ़ी पुराना है तो ऑब्वियस है क्लियर नहीं होगा। ये वाला जो है क्या लग रहा है आपको, ये टाइगर है। देन इस साइड आप देखोगे तो ये हो गई राइनो और ये बफेलो, ठीक है। तो ये चार एनिमल जो है इन चारों एनिमल से सराउंडेड है पशुपति महादेव या प्रोटोशिवा। एंड दो एनिमल आपको यहाँ दिख रहा होगा इनके पैर के जस्ट नीचे, ये क्या है, ये डियर है, ठीक है। तो दो डियर इनके पैर के नीचे आपको देखने को मिलेगा। प्रिवेलेंस ऑफ फॉलिक वर्शिप भी देखने को मिला है, फॉलिक लिंगम हो गया, male sex organ. Now Shiva Shakti worship जो है ये काफ़ी पुराना फॉर्म है वर्शिप का इंडिया में, और ऐसा लगता है ये रिलीजियस बिलीफ हुआ करता था Harappan पीपल का। मोस्टली वो हम्प्ड बुल की पूजा करते थे, ठीक है। ये जो देख रहे हो ये बुल है, ये जो है ये हम्प है, तो ये हम्प्ड बुल की पूजा किया करते थे। और शिव शक्ति पूजा काफ़ी अभी भी हम लोग करते हैं, शिव शिव की, शिव पार्वती की, तो वही हो गया शिव शक्ति वर्शिप। और पेड़ों के भी पूजे पूजा जो है अभी भी करते हैं, उस टाइम पे किया जाता था। एनिमल वर्शिप में अगर देखा जाए तो हम लोग देख चुके हैं हम्प बुल। और ट्री वर्शिप में अगर बात करें तो पीपल का, स्पेशली पीपल का पूजा किया जाता था। तो ये देख रहे हो अभी भी आपको कहीं कहीं ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। पीपल का पेड़ हो गया, उसके उस उसको पूजा करते हैं, या फिर ये हो गया हम्प्ड बुल। तो ऐसा देखा जा सकता है। कुछ एविडेंस मिले हैं जिसके थ्रू ये पता चला है, इसके मतलब इसके जुलेंट्री के बारे में बताया, मतलब पता चलता है, ठीक है। Now evidence मिले हैं पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट की। पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट जो है वो मेनली सील्स पे मिले हैं, ठीक है। क्या मतलब इसका? पिक्चर बना करके लिखना। ये ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं कि Harappan सिविलाइजेशन जो है वो प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में आता है। तो आप देखोगे कि प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड की जो भी स्क्रिप्ट है, जो भी लैंग्वेज है, वो अभी तक हम लोगों ने डिसीफर नहीं करा है। तो ये देख रहे हो सील है, ये सारे सारे पे कुछ कुछ पिक्चर बना हुआ है और ऊपर भी देख रहे हो आप कुछ कुछ छोटा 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 फिगर बना हुआ है। तो ये पिक्चर बना के जो इन्होंने जो भी लिखना चाहा है इसको पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट बोलते हैं। तो Harappan स्क्रिप्ट आपको ध्यान में रखनी, पिक्टोग्राफिक। और ये स्क्रिप्ट जो है डिसीफर नहीं हुआ है अभी तक, ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। और इसमें क्या होता है, ये ओवरलैप होता है, लेटरो, लेटर्स जो है उसका ओवरलैप देखने को मिला है कुछ पोर्टसर्ड्स पे, जैसे कि कालीबंगा से जो मिला है उस पर ओवरलैपिंग मिला है, ठीक है, एक ही लेटर पे दोबारा फिर लिख देना वगैरह वगैरह इस तरह का। और ये जो है बोस्टोफेडन है, क्या मतलब है इसका? इसको पहले राइट से लिखते हैं, जैसे यहाँ से स्टार्ट करा मैंने लिखना ये स्क्रिप्ट, ठीक है, कुछ कुछ लिखा कुछ कुछ लिखा, इस साइड गया। वैसे आप समझ नहीं पा रहे हो क्योंकि उस टाइम का मैं लिख रहा हूँ तो वैसे भी नहीं समझोगे आप। तो ये लिखा, <laughs> उसके बाद फिर यहाँ लेफ्ट देख रहे हो आप, राइट, सॉरी इस साइड राइट होगा ना, ये राइट हो गई मान लो, ये राइट हो गई और इस साइड लेफ्ट हो गई। इस साइड से मैंने लिखना चालू किया, ऐसे लिख दिया मैंने, और फिर लेफ्ट के बाद जो है, लेफ्ट में ख़त्म होने के बाद यहाँ से फिर इस साइड से लिखना स्टार्ट करेंगे। मीन्स पहले राइट से लिखना स्टार्ट करा, फिर लेफ्ट से स्टार्ट करा, लेफ्ट एंडिंग के बाद फिर ऐसे अल्टरनेट करके लिखना स्टार्ट करते थे, ठीक है। और ये जो है इसको क्या बोला जाता था, प्रोटो द्रविडियन, ठीक है। ये लैंग्वेज कौन सा हो गया, प्रोटो द्रविडियन, तो ये ध्यान में रखनी है आपको। नेक्स्ट, Harappan स्क्रिप्ट की अगर बात करें तो ये ओल्डेस्ट स्क्रिप्ट है इंडियन सब कंटिनेंट में। इंडियन सब कंटिनेंट ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। अभी जो एरिया देखते हैं हम लोग, India, Pakistan, Nepal, Bangladesh, then Bhutan, ये सारे, तो ये सारे जो है इंडियन सब कंटिनेंट में आते हैं। तो इंडियन सब कंटिनेंट की अगर बात होगी कि सबसे ओल्डेस्ट स्क्रिप्ट कौन सी है, तो आपको ध्यान में रखनी है Harappan स्क्रिप्ट, ठीक है। ये कुछ इस तरह का लिखा जाता था।
आप जानते हो कि इसको अभी तक डेसीफर नहीं किया गया है, तो इसको समझने का कोशिश आप नहीं कीजिए, बट आप ध्यान में रखो कि कुछ इस तरह का होता था, ठीक है। हो सके आप डेसीफर कर दो। Then Brahmi script की अगर बात करें तो ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट जो है ये ओल्डेस्ट डेसीफर्ड स्क्रिप्ट है। डेसीफर्ड मीन्स इसको समझा जा सकता है, पढ़ा जा सकता है, कुछ इस तरह का लिखा जाता है ब्राह्मी स्क्रिप्ट में। तो ये जो है ओल्डेस्ट अगर डेसीफर्ड स्क्रिप्ट की बात करी जाए तो आपको ध्यान में रखनी है कि ब्राह्मी स्क्रिप्ट है ये। और ये कब से इसका प्रचलन है, कब से जानते हैं हम लोग, तो फिफ्थ सेंचुरी बीसी से ब्राह्मी स्क्रिप्ट के बारे में हम लोग जानते हैं। नाउ बाद में जो है ब्राह्मी स्क्रिप्ट से ही जो है इंडियन स्क्रिप्ट डेवलप हुआ, बना। स्टेटाइट जो है, स्टेटाइट एक तरह का रॉक है, ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। मेनली स्टेटाइट को यूज किया जाता था सील को बनाने में, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सील की अगर बात करें तो मेनली स्टेटाइट यूज की जाती थी, ये आपको ध्यान में रखनी है। Now humpless bull जो है ये मोस्टली देखने को मिला है सील्स, इंडस की जो सील्स थी, ये आप देख रहे हो फोटो, तो इसमें देख रहे हो ये बुल जो है इसका हम्प नहीं है। ऑलरेडी हम लोगों ने देखा था हम्प्ड बुल को, तो उस पर हम लोगों ने देखा कि एक यहाँ पे गर्दन के पास ऐसे उठा हुआ होता था, उसको हम्प कहते हैं। बट जो सील्स पे देखने को मिले हैं इंडस सील्स पे बुल, वो क्या है, हम्पलेस है, मीन्स उसमें हम्प नहीं है, जैसा कि आप फोटो में देख सकते हो, ठीक है। Now burial की अगर बात करें तो इनह्यूमेशन या फिर कंप्लीट बरियल का मेथड अपनाया जाता था किसी भी डेड बॉडी को डिस्पोज करने में। तो क्या मतलब है इसका, कंप्लीट बरियल का क्या मतलब है? कंप्लीट मीन्स कंप्लीट शरीर को गड्ढा खन के गाड़ देना। ऐसा नहीं है कि ऑलरेडी हम लोगों ने देखा कि प्री हिस्टोरिक पीरियड में क्या करते थे, जब से डेड बॉडी, पहले तो डेड बॉडी को ऐसे ही छोड़ देते थे ओपन स्पेस में, बट बाद में क्या होने लगा, दो तरह से बॉडी को डिस्पोज करते थे। एक तो कंप्लीट बरियल मीन्स पूरी बॉडी को गाड़ देते थे। दूसरा पहले क्या करते थे, जिसको पार्शियल बरियल बोलते हैं, उसमें क्या करते थे, बॉडी को ओपन स्पेस में छोड़ दिया, फिर उसको कुछ पक्षी या कुछ जानवर उसको खाते थे, उसका मांस जो होता था वो ख़त्म हो जाता था, कुछ सिर्फ हड्डियाँ बचती थी, स्केल्टन बचता था। स्केल्टन में से कुछ पार्टिकुलर कुछ सेलेक्टेड बोन्स जो है उसी को गाड़ा जाता था, ठीक है। तो वो पार्शियल बरियल होगी। कंप्लीट में आपको सिंपली ध्यान में रखना है कि पूरा बॉडी जो है वो गाड़ देना है मरने के बाद, ठीक है। मैं इस डेड बॉडी की बात कर रहा हूँ, ऐसे जिंदा नहीं गाड़ गाड़ते होंगे, अब ऐसे डेड बॉडी की बात हो रही है। नाउ स्वास्तिक जो हम लोग देखते हैं हिंदू धर्म में, जो सिंबल मोस्टली आपको देखने को मिलेगा ये, ठीक है। तो ये सिंबल जो है ये आपको इंडस सिविलाइजेशन में भी देखने को मिला है। इसका ओरिजिन जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन से ट्रेस किया जा सकता है, ठीक है। Now M wheeler जो है इन्होंने बताया कि इंडस वैली सिविलाइजेशन इतना बड़ा सिविलाइजेशन अभी नहीं है, क्यों, क्या है इसका रीज़न कि सिविलाइजेशन डिक्लाइन कर गया, पूरा ख़त्म हो गया। कैसे? तो एम व्हीलर की अगर माने तो ये बोलते हैं कि इंदिरा जो है is accused of causing the decline of IVC. Indra ये गॉड है, हिंदू धर्म में इनको रेन का गॉड माना जाता है, मीन्स वर्षा का, या फिर बिजली हो गई, आंधी तूफान, ये सारे के ये जो है गॉड माने जाते हैं इंदिरा। तो एम व्हीलर का मानना है कि इंदिरा जो है इन्हीं के कारण क्या हुआ, आईवीसी का डिक्लिनेशन हो गया, मीन्स ख़त्म हो गया आईवीसी। तो हो सकता है बारिश ज़्यादा हो गई, बाढ़ आ गया होगा, या फिर इनकेस बारिश नहीं होती तो सुखाड़ से भी लोग मरते हैं। बट सिंपली ये लाइन में आपको ध्यान में रखना है कि इंदिरा, और इंदिरा क्या है, ये रेन गॉड है, ठीक है। तो ऑब्वियस है रेन काफ़ी हो गया होगा, फिर बाढ़ आ गया होगा, पूरा ख़त्म हो गया। ऐसे कुछ फिक्स नहीं है अभी तक। कुछ लोग कहते हैं कि डिक्लिनेशन का कुछ कुछ रीजन देते हैं, कुछ लोगों का ये कहना है कि सुखाड़ के कारण हो गया, कुछ लोगों का कहना था कि बाहर से अटैक हुई थी, अटैक में सारे मारे गए, कुछ का ये भी मानना है कि फ्लड के कारण। तो ये इंदिरा मोस्टली जो है फ्लड को ही डिनोट करता है। तो एम व्हीलर के हिसाब से देखें तो आपको ध्यान में रखनी है कि फ्लड के कारण ही ये हुआ था, ऐसे कुछ फिक्स नहीं है, ऐसा कंफर्म नहीं हो पाया है, ये कंट्रोवर्शियल इशू है, ठीक है। ऋग्वेद वेद जो है स्पीक बताता है एक बैटल के बारे में, हरिओम्पिया प्लेस पे हुआ था, वो भी आपको यहाँ पे हड़प्पा से रिलेटेड मिलेगा, ठीक है। तो ऋग्वेदा में कुछ चीज़ें दी हुई हैं, लिखी हुई हैं जो हड़प्पा से रिलेटेड है। Now majority of scholar की अगर बात करें तो उनका मानना है कि यहाँ जो है वो द्रविडियन रहा करते थे, द्रविडियन ही इस सिविलाइजेशन के क्या है, मेकर है, ठीक है। द्रविडियन आपको ध्यान में रखनी है कि अगर बात की जाए कि मेकर्स ऑफ इंडस सिविलाइजेशन कौन है तो द्रविडियन है।
सो ये इंडस सिविलाइजेशन पूरा था। उस टाइम पे ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं कि इंडस सिविलाइजेशन के टाइम पर कुछ सिविलाइजेशन वर्ल्ड में थी, जैसे जिनको कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन बोलोगे आप, मीन्स उस टाइम पे था, इसलिए जैसे इजिप्ट सिविलाइजेशन ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, then Mesopotamian civilization and China में येलो रिवर के किनारे चाइनीज सिविलाइजेशन, ठीक है। तो ये सारे सिविलाइजेशन जो थे कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन थे, मीन्स जिस समय इंडस वैली सिविलाइजेशन थी उस टाइम पे ये सारे भी सिविलाइजेशन थे, ठीक है। सो ये था इंडस सिविलाइजेशन के बारे में। सॉरी वीडियो थोड़ा डिले हो गया और मालूम है कि आप लोग को बुरा लगता होगा, आप भी चाहते होगे कि जल्दी से जल्दी कवर करें, थोड़ा डिले हो जाता है वीडियो और जो लोग इंतज़ार करते हैं इस वीडियो के लिए उनको थोड़ा बुरा लगता होगा और कमेंट भी आता है कि रोज़ ले करके आइए या फिर आ, मतलब आ, थोड़ा लेट हो जाता है तो दिक्कत होती है, ये है। बट एक्चुअल में देखा जाए तो डिले होने का रीज़न ये है कि ये बुक जो है अवेलेबल नहीं है ऑनलाइन, तो कॉपी पेस्ट करके आप कंटेंट तैयार नहीं कर सकते, इस कारण से कंटेंट तैयार करने में थोड़ा लेट हो जाता है। प्लस एनिमेट करना, प्रेजेंट करने से पहले काफ़ी चीज़ें होती हैं, एडिट करना वगैरह वगैरह। एक इन्फॉर्मेशन और देनी है, एक्चुअली वीडियो आप देखते होगे कोई हिंदी में आती है कोई इंग्लिश में आती है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एक्चुअली लूसेंट की जो जनरल नॉलेज की बुक है वो इंग्लिश से भी देख रहे हैं हम लोग, न्यू एडिशन जो इंग्लिश वाली है इंग्लिश मीडियम की, और हिंदी की जो है समान ज्ञान इस कलर में आपको बुक देखने को मिलेगा। तो ये दोनों बुक हम लोग कवर कर रहे हैं। आप अगर इंग्लिश वाला कवर करना चाहते हो तो इंग्लिश का लेक्चर आप अटेंड करो, आप देखो, एंड uh, हिंदी की चाहते हो कंप्लीट करना तो हिंदी की देखो। उसमें अंतर क्या होगा, अगर आप इंग्लिश की देखते हो तो इंग्लिश में लिखा रहेगा, जैसे इंडियन हिस्ट्री की ये प्लेलिस्ट है तो इंग्लिश में लिखी है, या ज्योग्राफी की ये देख लो आप, जस्ट अ सेकेंड, ये वाली तो ये इंग्लिश में लिखी है। बट हिंदी की प्लेलिस्ट अगर आप देखोगे तो उसमें भारत का इतिहास जैसे ये हिंदी में लिखा हुआ है, या फिर भूगोल का है तो ये हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है। तो एक तो ये अंतर हो गई, तो आप इसको या तो प्लेलिस्ट फॉलो कर लो या फिर आप हेडिंग में भी देखोगे हिंदी में ही लिखा होगा। दूसरा ये है कि आप अगर वीडियो की बात करो, जैसे इंडियन हिस्ट्री की वीडियो देखोगे तो इसके फर्स्ट में सीरीज होगा, जैसे कि H one, H two, H three ऐसे करके। इसी तरह आप अगर आप जैसे भूगोल का देख लो, भूगोल की बात करें तो भूगोल का फर्स्ट वीडियो देखोगे बी वन है, तो इस तरह से ये हिंदी वाली बी वन से स्टार्ट हो रही है तो B one, B two, B three ऐसे करके सारी वीडियो आपको मिलेंगी। एंड ज्योग्राफी में जैसे इंग्लिश वाली है तो जी वन है तो जी वन, जी टू इस तरह से सीरीज आपको मिलेगी पूरी।
तो ये थोड़ा बहुत डिफ्रेंशिएट है, तो आपको ये नहीं करना है कि हाँ इंग्लिश में आया फिर हिंदी में आया, कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए थोड़ा सा छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। बाकी कमेंट करके आप ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। आप कमेंट करते हो तो अच्छा लगता है, थोड़ा इंकरेजमेंट मिलता है। बाकी अपना ध्यान रखिए, बाय।